हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारी क्लास में। My name is Abhijit Mishra, I am your G educator और आप देख रहे हैं हमारी क्लास करंट अफेयर शो। दोस्तों क्या मैं लाइव हो चुका हूँ? Good morning guys, good morning, good morning, सबका स्वागत है हमारी क्लास में। ठीक है, सो फाइनली मैं लाइव दोस्तों हो चुका हूँ और आपका मोस्ट welcome हमारी क्लास में। दोस्तों I hope कि आप अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और खूब पढ़ाई कर रहे होंगे। सो गाइज आज है डेट हमारे पास 27 February और हमारे पास आपके लिए कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन है, हम सारे इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे। और दोस्तों प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आपके वीडियो के लाइक करने से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, जिससे हमारा प्रयास और बढ़ जाता है आपके प्रति। चलिए तो शुरू करते हैं आज का अपना सेशन और इन्फॉर्मेशन देखते हैं कौन सी इन्फॉर्मेशन हमारे पास है दोस्तों। ठीक, तो गाइज हमारी पहली जो इन्फॉर्मेशन होगी वो होगी रैंकिंग, रिपोर्ट और इंडिसेस पर। यानी आज सेक्शन हमारा बढ़ने वाला है और काफ़ी लोग का मुंह बनने वाला है कि यार बहुत पढ़ना पड़ेगा आज। नहीं, बहुत नहीं पढ़ना है, आराम से देखते हैं। तो गाइस पहली हमारी इंफॉर्मेशन क्या है, रैंकिंग, रिपोर्ट और इंडिसेस, जहां पर हम क्या बात करने वाले हैं। देखिए तो गाइस पहली इंफॉर्मेशन क्या हमारे पास है, PM Modi emerge as most popular global leader, top the chart with high 78% approval rating. दोस्तों तो पीएम मोदी एक बार फिर से पूरे दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बन गए हैं और इनकी अप्रूवल रेटिंग 78% की है। इनकी अप्रूवल रेटिंग 78% की है, अप्रूवल रेटिंग। हाँ, पूरी इंफॉर्मेशन क्या है देखिए दोस्तों, हम क्या बात कर रहे हैं। तो यहाँ जो गाइस रिपोर्ट हमारे पास है उसका नाम क्या है, global leader approval rating. Global leader approval rating publish by the Morning Consult. Morning Consult, हाँ, रिपोर्ट का नाम क्या है, ग्लोबल लीडर अप्रूवल रेटिंग और publish by the Morning Consult. आपके एग्जाम में क्वेश्चन से बन सकते हैं भाई, ये किसने पब्लिश किया हुआ है, तो एक इंफॉर्मेशन ऐसे ध्यान दीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब मेन इंफॉर्मेशन क्या हमारे पास है, तो Indian prime minister Narendra Modi continue to remain the at the top spot at the most popular global leader, ठीक है, with an impressive high approval rating of 78%। Simple भाषा में दोस्तों, तो प्रधान, भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बन गए हैं दोस्तों। ठीक, और इनकी जो अप्रूवल रेटिंग है वो 78% की है दोस्तों। हाँ, अप्रूवल रेटिंग 78% की है, तो पहला पॉइंट हमारे पास हो गया। सिंपल सा पॉइंट है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की। मैक्सिकन प्रधानमंत्री राष्ट्रपति, राष्ट्रपति Andres Manuel Lopez Obrador secured the second spot with an approval rating of 65% दोस्तों। नंबर 2 पे कौन है उसकी इंफॉर्मेशन आपको हम दे रहे हैं। मैक्सिको के राष्ट्रपति हैं, इनका नाम क्या है, इनका नाम है आंद्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रेडोर। ठीक, तो इनकी जो अप्रूवल रेटिंग है वो है 65% और ये नंबर 2 पर है।
तो Andres Manuel Lopez Obrador Mexican president, इनकी अप्रूवल रेटिंग 65% है। तो दूसरा पॉइंट हमारा ये हो गया दोस्तों, ठीक है। उसके बाद क्या बोला गया, United State president Joe Biden trailed behind by a huge margin. He grabbed the he grabbed the 11th spot in the list with 37% of people approving his leadership दोस्तों। यानी काफी खराब स्थिति है जो बाइडेन की। ये 11वें नंबर दोस्तों हैं और इनकी अप्रूवल रेटिंग 37% है। यानी दोस्तों हमने क्या बात की, पहले फर्स्ट रैंक की बात की, देन सेकंड रैंक की बात की, फिर हमने बात की यूएस प्रेसिडेंट की जिनकी अप्रूवल रेटिंग मात्र 37% है और ये 11वें नंबर पे है, ठीक है। तो और इंफॉर्मेशन क्या है देखिए यहाँ पे, तो और इंफॉर्मेशन क्या है, तो ranking of the top 5 leader, number 1 Narendra Modi ji, approval rating 78%। Number 2 Andres Manuel Lopez Obrador, Mexico दोस्तों, अप्रूवल रेटिंग 65%। नंबर 3 पर है जेवियर मिलेई, ये अभी न्यूली अपॉइंट हुए दोस्तों, ठीक, ये नंबर 3 पर है। नंबर 4 पर है डोनाल्ड टस्क, ये भी अभी न्यू अपॉइंट हुए हैं, आपको पता है मैंने पढ़ाया गाइस, हाँ। और नंबर 5 पे है Viola Amherd, Viola Amherd Switzerland के दोस्तों ये प्राइम मिनिस्टर हैं और इनकी रेटिंग 51% है, देख लीजिए यहाँ पे आप। सो गाइज यहाँ पे हमने क्या बात की, यहाँ पे हमने आपसे बात की टॉप 5 लीडर्स जिनकी अप्रूवल रेटिंग ज्यादा है, नरेंद्र मोदी जी, उसके बाद मैक्सिको राष्ट्रपति, इनका नाम है Andres Manuel Lopez Obrador, number 3 पर है Javier Milei Argentina, number 4 Donald Tusk Poland और number 5 Viola Amherd Switzerland, Viola Amherd, Viola Amherd Switzerland. So तो आपको ये टॉप 5 के नाम याद रखने ही रखने हैं, आपके एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन दोस्तों बन जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट दोस्तों आपके सामने, इसके बाद कुछ दिया गया है नहीं, तो यहाँ पे गाइस हमारी इंफॉर्मेशन खत्म होती है, छोटी सी इंफॉर्मेशन थी जो कि हमने आपको पढ़ा दिया। एक बार फिर से आप लोग रिवाइज कर लीजिए क्या हमने पढ़ाया दोस्तों। हाँ, what is the name of report, तो global leader approval rating publish by the Morning Consult. पहले स्लाइड में हमें इंफॉर्मेशन मिली है कि नरेंद्र मोदी जी फिर से एक बार पूरे दुनिया के सबसे लोकप्रिय लीडर बन गए हैं, इनकी अप्रूवल रेटिंग 78% है। नंबर 2 पर मैक्सिको के राष्ट्रपति हैं जिनका नाम है एंड्रेस मैनुअल लोपेस ओब्राडोर, इनकी अप्रूवल रेटिंग 65% है दोस्तों, ठीक। उसके बाद देखिए लगा कि यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडेन, इनकी अप्रूवल रेटिंग 37% है और ये दुनिया में 11वें नंबर पे सबसे लोकप्रिय लीडर दोस्तों हैं। उसके बाद टॉप 5 आपके सामने, Narendra Modi, Andres Manuel, Javier Milei, Donald Tusk and last में वियोला एमहर्ड स्विट्जरलैंड। तो ये इंफॉर्मेशन हमारे पास आ गई है दोस्तों, आगे बढ़े चलिए। सो गाइस ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब बात करेंगे न्यूज नंबर 2 की, जहां पे दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कोऑपरेटिव सोसाइटीज की दोस्तों। मतलब यहाँ क्या बोला गया, देखो बोला गया कि आईसीए, आईसीए की वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर 23 रिपोर्ट दोस्तों, world cooperative, cooperative monitor 23 IFFCO top among the top 300 cooperative in world दोस्तों। मेरे हिसाब से आप लोगों ने नाम सुना होगा इफ्को दोस्तों।
नाम सुना है आपने इफको? बेसिकली ये कंपनी हमारे देश में फर्टिलाइजर्स के लिए काम करती है, एक सरकारी कंपनी है और एक कोऑपरेटिव कंपनी है। बेसिकली इनका काम होता है एग्रीकल्चर के लिए दोस्तों, है ना। तो यहाँ क्या बात हम कर रहे हैं, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर लिस्ट, ठीक, देख लीजिए, ठीक। और इफको ने 300 कोऑपरेटिव में से टॉप किया है। पूरी इंफॉर्मेशन क्या है दोस्तों यहाँ पर दिखाते हैं, देखो हमें कैसे पढ़ना है इसको। What is the name of report, report का यहाँ पे नाम क्या है दोस्तों? तो 2023 edition of the of the world cooperative monitor, simple sir, 23 edition of the world cooperative monitor, ठीक। एडिशन दोस्तों ये 12वां है and published by the International Cooperative Alliance, International Cooperative Alliance. तो 2023 edition of the world cooperative monitor, world cooperative monitor report edition 12वां, published by the International Cooperative Alliance, ICA दोस्तों, ठीक। रिपोर्ट का नाम, ये कौन सा एडिशन है और किसने पब्लिश किया है, आपके सामने तीनों इंफॉर्मेशन है। इसमें हर इंफॉर्मेशन आपको ध्यान देना है, कुछ भी छोड़ना नहीं है आपको। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं भाई लोग। तो हाईलाइट ऑफ द रिपोर्ट में क्या बोला गया है, देखिए दोस्तों क्या बोला गया कि भाई इंडिया का जो इफको है, full form Indian Farmers Fertilizers Cooperative Limited, IFFCO, IFFCO short में। तो भारत का जो इफको है दोस्तों हैज टॉप्ड, इसने टॉप किया है द टॉप 300 कोऑपरेटिव रैंकिंग। हाँ यानी कि इस पूरे दुनिया की जो 300 कोऑपरेटिव एजेंसी है उसमें इसने टॉप किया है based on the ratio of turnover over the GDP per capita. मतलब गाइस कितना इनका टर्नओवर है दोस्तों, divide by GDP per capita, GDP per capita दोस्तों, ये रेशियो की हम बात कर रहे हैं। हाँ तो ये भी आपको ध्यान देना पड़ेगा कि किस रेशियो में टॉप किया। अगर आप केवल बात करेंगे टर्नओवर की, केवल टर्नओवर की, इफको बड़ा पीछे है। लेकिन दोस्तों अगर आप बात करेंगे रेशियो की, किसकी, turnover divide by GDP per capita, तो बेटा इस रेशियो में इसने टॉप किया है under the agriculture and the food industry section. देखो कैसे पढ़ना है, आपको ध्यान देना। हम यहां पर क्या बात कर रहे हैं, तो भारत का जो इफको है वो टॉप के टॉप पर है in the list of the top 300 cooperative, but in terms of the but in terms of in terms of the ratio of turnover over the GDP per capita, यानी इफको का क्या टर्नओवर दोस्तों और हमारे देश में जीडीपी पर कैपिटा कितनी है, जीडीपी पर कैपिटा कितनी है दोस्तों। जैसे फॉर एग्जांपल इसका मतलब क्या हुआ, जीडीपी पर कैपिटा मतलब फॉर एग्जांपल दोस्तों मान लीजिए हमारे देश की जीडीपी 100 रुपए और हमारे देश में 100 लोग रहते हैं, तो एक रुपए क्या हो गया जीडीपी पर कैपिटा, तो उसके हिसाब से तो turn ratio of the turnover, ठीक, over the GDP per capita, ये आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो गाइस इसकी बात करेंगे तो इफको यहां पर टॉप पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए क्या बोला गया, इंडियाज गुजरात कोऑपरेटिव मतलब अमूल दोस्तों, तो भारत का जो अमूल है वो नंबर 2 पर है दोस्तों, followed by the France group, इसका नाम है क्रेडिट एग्रीकोल, ये नंबर 3 पर है दोस्तों, ठीक। तो नंबर 2 पर और नंबर 3 पर कौन कौन से कोऑपरेटिव है वो भी देख लीजिए। अमूल नंबर 2 पर है और फ्रांस का दोस्तों क्रेडिट एग्रीकोल नंबर तीन पर है, तो ये पॉइंट आपको ध्यान देना है। मतलब आप ऐसे देख लो, देखो गाइस रुक जाओ, पहले इतना पढ़ लो, फिर बेटा क्या बोला गया, IFFCO has been rank seventy second in the ranking of the top 300 largest cooperative and mutual organisation based on turnover. देखो मैंने क्या बोला, अगर आप केवल टर्नओवर की बात करेंगे दोस्तों तो इफ्को का दुनिया में बहत्तरवां स्थान है। अगर आप केवल, अगर आप केवल बात करेंगे टर्नओवर की तो इफ्को बहत्तर नंबर पे है। ठीक, फिर क्या बोला गया, 2022 में इफ्को 97 नंबर पे था, एक इंफॉर्मेशन और दोस्तों। तो अगर आप केवल टर्नओवर की बात करेंगे तो इफ्को बहत्तरवें नंबर पे और 2022 में ये 97 नंबर पे था। हालांकि रैंकिंग बड़ी है, लेकिन दोस्तों अगर आप बात करेंगे रेशियो किसकी, टर्नओवर और जीडीपी पर कैपिटा, तो ये नंबर एक पर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपके सामने दो इंफॉर्मेशन है जो कि आपको ध्यान देनी है। अभी रुक जाइए, हम रिवाइज करवा रहे हैं, रुकिए और देखिए बोला गया। देखो तो top five cooperative by turnover GDP per capita दोस्तों, तो नंबर एक पर इफ्को है इंडिया का, नंबर टू अमूल है, नंबर तीन पे दोस्तों क्या, क्रेडिट एग्रीकोल फ्रांस का, नंबर फोर पे है सिस्टेमा यूनिमेट ब्राजील का, और नंबर फाइव पे है कॉपर सुकर ऐसे ब्राजील। तो ये दोस्तों नंबर पांच पर है C O P E R S U C A R, तो कॉपर सुकर ऐसे ये आपका नंबर फाइव पर है। तो ये, ये आप छोड़ देना, ये आप छोड़ देना, ये आप याद कर भी नहीं पाओगे, मुझे पता है। तो पहले आप देख लो, अगर आप टॉप फाइव कोऑपरेटिव की बात करते हैं in terms of the turnover और जीडीपी पर कैपिटा रेशियो, तो यहां पे दोस्तों क्या है, IFFCO Amul, Credit Agricole, Sistema Unimed और कॉपर सुकर एसए, ये पांच कंपनियां आपके सामने दिखाई पड़ रही हैं। दो इंडिया की हैं, एक फ्रांस की और एक ब्राज-, दो ब्राजील की हैं। तो आपको इनके नाम याद करने पड़ेंगे, तो करने ही पड़ेंगे। आजकल हमारे एग्जाम में टॉप फाइव से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहां पर एक इंफॉर्मेशन देख लीजिए दोस्तों। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब हम क्या बात करेंगे, अब हम बात कर रहे हैं top three cooperative by turnover only, जिसमें आपका इफ्को बहत्तरवें नंबर पे दोस्तों है। ठीक है, तो यहां पे देखिए नेशनल एग्रीकल्चरल कोऑपरेटिव फेडरेशन, ठीक, ये आपका साउथ कोरिया का दोस्तों नंबर एक पर है। नंबर टू पर है national federation for agricultural cooperative association, ये जापान का नंबर टू पर है। यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं, टर्नओवर की। और नंबर तीन पर है सी एच एस इनकॉर्पोरेशन, ये आपका यूएसए का है नंबर तीन पर। थोड़ा सा नाम रट्टा मारना पड़ गया था, अब यहाँ पर काफी टफ हो जा रहा है चीजें, मतलब कि आपको नाम याद करना पड़ेगा ना। तो national agricultural cooperative federation South Korea, national federation of agricultural cooperative association Japan, और सी एच एस आपका यूनाइटेड मतलब यूएसए का दोस्तों। तो ये जो आप टॉप थ्री रैंक देख रहे हो ये बेस है ऑन the only turnover, और इसमें आपका जो इफ्को है वो सेवेंटी सेकंड नंबर पे है।
तो यहाँ पे गाइज हमारी इंफॉर्मेशन खत्म हो जाएगी। एक बार फिर से आप लोग ध्यान से देख लो हम क्या बात कर रहे हैं। हाँ देखो, इंश्योरेंस नहीं है, इनकॉर्पोरेशन है श्याम जी। आईएनसी का मतलब होता है इनकॉर्पोरेशन, नॉट इंश्योरेंस। और कॉमन सेंस की बात है कि यहाँ पर इंश्योरेंस करे क्या, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कोऑपरेटिव की बात कर रहे हैं ना बेटा, ठीक है देखिए तो फिर से एक बार इंफॉर्मेशन देख लो हम क्या बात कर रहे हैं दोस्तों, ताकि हमें और ये क्लियर हो जाए। तो जो हम रिपोर्ट पढ़े हैं उसका नाम क्या है दोस्तों, तो उसका नाम है 2023 edition of the World Cooperative Monitor, 12वां एडिशन है, publish by the International Cooperative Alliance. ठीक, अब यहाँ बेटा क्या बोला गया, अगर हम लोग बात करते हैं ratio of turnover over GDP per capita, तो इसमें हमारा जो इफ्को है वो टॉप पर है दोस्तों। अगर हम बात करते हैं फिर से ratio of turnover over GDP per capita, तो इसमें इफ्को टॉप पर है। टोटल 300 कंपनियां यहां पर ली गई हैं दोस्तों। ठीक है, पहली इंफॉर्मेशन। उसके बाद क्या बोला गया, नंबर 2 पर भारत का अमूल है और नंबर 3 पर फ्रांस का क्रेडिट एग्रीकोल है। ठीक, फिर दोस्तों क्या बोला गया, अगर हम बात करते हैं in terms of monthly turnover, monthly turnover दोस्तों, तो इफ्को 72वें नंबर पे है और पिछले साल ये था 97, पिछले था 22 में 97 पे। फिर दोस्तों हमने आपको लिस्ट दी, तो पहले पे इफ्को, नंबर 2 पर अमूल, नंबर 3 पर Credit Agricole France, number 4 दोस्तों सिस्टेमा यूनिमेट, सिस्टेमा यूनिमेट ब्राजील का, और नंबर 5 पर कॉपर शुकर ऐसे ब्राजील का दोस्तों। तो ये आपके सामने 5 इंफॉर्मेशन। उसके बाद हमने क्या बात किया, हमने in terms of monthly turnover की बात की। तो नंबर 1 पर साउथ कोरिया की एजेंसी है, नाम क्या है, National Agricultural Cooperative Federation. Number 2 पर जापान की एजेंसी है, नाम क्या है, National Federation of Agricultural Cooperative Association. और नंबर 3 पर है सीएचएस इनकॉर्पोरेशन यूएसए का। तो यहां पे दोस्तों हमारी इंफॉर्मेशन खत्म हो जाएगी। ठीक है, चलिए गाइस, तो ये हमारी हो गई इंफॉर्मेशन नंबर 2। यानी गाइस रिपोर्ट और इंडिसेस में हमने आपको 2 क्वेश्चन कराए। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन। यहां पर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया ब्रांड फाइनेंस, ब्रांड फाइनेंस दोस्तों 24। तो which of the following pair is are match correctly according to the above statement? First rank holder Microsoft, third rank holder Google and fifth rank holder Amazon. तो क्या ये हमारा आंसर सही है दोस्तों? तो जहां तक मुझे याद है आपका बी ऑप्शन केवल सही है शायद, है क्या ऑप्शन में? हाँ, और ए और सी ऑप्शन गलत है आपका। क्यों गलत है बेटा? देखो आंसर की बात कर ले तो ओनली बी, क्योंकि दोस्तों ब्रांड फाइनेंस पे नंबर 1 पर एप्पल था, नंबर 3 पर गूगल था और नंबर 5 पर सैमसंग ग्रुप था। It is very very important question दोस्तों। उसके बाद क्या बोला गया, अगर हम ब्रांड फाइनेंस की बात करते हैं, which of the following pair is are match correctly? First rank in India क्या टाटा ग्रुप है दोस्तों? ग्लोबल रैंक ऑफ टाटा 64 है क्या? और थर्ड रैंक इन इंडिया क्या एलआईसी है दोस्तों?
तो यहाँ पे हमारी इंफॉर्मेशन दोस्तों क्या होगी, answer all A B and C, सारे पॉइंट दोस्तों यहाँ सही है। तो गाइस अगर हम बात करते हैं तो टाटा ग्रुप इंडिया में नंबर 1 पर है और ग्लोबल नंबर पे 64 नंबर पे दोस्तों। एलआईसी गाइस भारत में नंबर 3 पर है और ग्लोबल लेवल पे 222वें नंबर पे है। इंफोसिस नंबर 2 पर है भारत में, देख लीजिएगा। ठीक, तो यहाँ पे दोस्तों हमने इंडियन ब्रांड की बात की कि इंडिया में क्या इनकी रैंक है और ग्लोबल लेवल पर ब्रांड फाइनेंस में क्या इनकी रैंक है दोस्तों, आपके सामने इंफॉर्मेशन है। ठीक, चलिए भाई लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा रिवीजन पॉइंट भी खत्म होता है। तो रिपोर्ट इंडिसेस में हमने आपको दो इंफॉर्मेशन पढ़ाई। पहली इंफॉर्मेशन पढ़ के आपको मजा आ गया होगा क्योंकि इजी था। इट्स नॉट अबाउट कि हमारे लीडर वैश्विक लीडर बने, हमसे वो मतलब नहीं है शायद ना, हमसे ये मतलब है कौन सा इजी न्यूज है कौन सा टफ न्यूज है, है ना भाई। हमें तो बैंक पीओ या क्लर्क बनना या फॉर एग्जाम्पल किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, अब ठीक है वैश्विक लीडर बने हैं अच्छी बात है, बट अभी तो हमें एग्जाम क्वालिफाई करना है, तो ये हमारा होता है एटीट्यूड। ठीक, तो इसलिए हम खुश हैं ना कि हाँ सही है। दूसरी इंफॉर्मेशन थोड़ी परेशान करने वाली हमें, थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, हमें नाम याद करने पड़ेंगे, ठीक है हम कर ले जाएंगे वो, चलो हम कर लेंगे। दुख तो है जिंदगी में, बट क्या किया जाए, करना तो पड़ेगा ही, है ना। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, अब बात करते हैं नेक्स्ट इंफॉर्मेशन। यहां पे दोस्तों हमारा सेक्शन है अपॉइंटमेंट और रिजाइन का, जहां पे दोस्तों पहली इंफॉर्मेशन हमारे पास क्या है, यहां पे दोस्तों हम लोग बात करेंगे भारतीय सरकार की, हाँ मतलब सुरेश्वर सिंह बोनाल, बोनाल हाँ ये अपॉइंट हुए हैं डायरेक्टर, कहां पे दोस्तों, in the heavy industry ministry. Sureshwar Singh Bonal की दोस्तों हम बात कर रहे हैं। ये भाई क्या अपॉइंट हुए हैं, ये उद्योग मंत्रालय में दोस्तों क्या अपॉइंट हुए हैं, डायरेक्टर अपॉइंट हुए हैं। कैसे याद करेंगे यार हम, हैवी इंडस्ट्री मिनिस्ट्री सुरेश्वर सिंह बोनाल। देखो पहली बात तो क्या है, इनका नाम बड़ा भारी भरकम है और मिनिस्ट्री भी भारी भरकम दोस्तों है ना, हैवी इंडस्ट्री। ऐसे अब सुरेश्वर तो भूल जाएंगे, सुरेश्वर सिंह बोनाल, बोनाल दोस्तों हाँ, तो आप कुछ इस तरीके से याद कर लो, बोनाल, हाँ बोनाल का मतलब बोनाल, दोनाल की बंदूक होती है ना, बंदूक हैवी। कुछ कहानी बना लो भाई, मैं कहानी, मैं तो कहानी बना लूंगा अपने लिए। हाँ बोनाल को मैं रीड करूंगा दो नाली बंदूक से, और नाली बंदूक मतलब भारी चीज हो गई हमारी भाई, दो नाली बंदूक भारी नहीं होती है, तो मैं इस तरह बना लूंगा, आप कैसे बनाओगे देख लो आप। तो सुरेश्वर सिंह बोनाल अपॉइंट हुए director in the heavy industry ministry, तो एक पॉइंट हमारे पास दोस्तों ये हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, पूरी इंफॉर्मेशन दोस्तों। सुरेश्वर सिंह बोनाल की बात कर रहे हैं कि डायरेक्टर अपॉइंट हुए in the ministry of the heavy industry guys. हाँ अच्छा, मान लो कोई तुमसे क्वेश्चन पूछे कि यार मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्री की स्कीम बताओ कोई, मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्री की स्कीम बताओ कोई, आप बता पाओगे? एक बार मुझे कमेंट कर देना कि क्या आप बोलना चाहते हैं, है ना, आंसर क्या है आपका।
आंसर क्या बताओगे? नो नो आंसर बताओगे? नो। आपने नाम सुना फेम दोस्तों, फेम। तो फेम किसके अंडर में आती है? मैं तो पूछ रहा हूं, मैं ये नहीं बोल रहा कि इसी मिनिस्ट्री में आती है दोस्तों। मैंने बता देना मुझे हाँ कि कौन सा scheme ministry of heavy industry का दोस्तों, से फेम हो गया, पीएलआई हो गया, है ना, बहुत सारी स्कीम है, आप बताना मुझे। हाँ चलो नहीं बता पाएंगे, वेरी गुड, कम से कम तुम ईमानदार तुम लोग हो यार, ये बात तो मैंने कुछ नहीं सर ला। <laughs> ये सब मजाक कर रहे हैं हम, सुबह सुबह मजाक के मूड में मैं रहता तो हूँ, लेकिन चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं भाई लोग, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। About the ministry of heavy industry. तो गाइस हमारे देश के केंद्रीय मंत्री कौन है? डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे जी हैं दोस्तों। हाँ, और स्टेट कौन है बेटा, राज्य मंत्री? तो ये है कृष्णपाल गुर्जर, कृष्णपाल गुर्जर, हाँ देख लेना। तो मिनिस्टर ऑफ स्टेट की बात करें, प्रिया जी आपको थोड़ा डाउट है, आ, मतलब देखिए आप क्लास कर लीजिए, आपको क्लास ये करनी है जो नए बच्चे हैं, और इसके एमसीक्यूज के लिए रात में साढ़े नौ बजे हमारी क्लास होती है Unacademy स्पेशल पे। नोट्स कैसे बनाए तो bankers way पर जो चैनल हमारा है उस पर मेरा ऑलरेडी वीडियो पड़ा हुआ है कि हम नोट्स कैसे बनाएं। लेकिन नोट्स बच्चे तभी आप बनाओ ना जब आपको केवल अपने हैंड राइटिंग में ही याद करना, मतलब जैसे मेरे साथ है ऐसा कि मुझे केवल अपने ही हैंड राइटिंग में याद कर, मैं कर पाता हूँ। अगर ऐसी कोई दिक्कत नहीं है तो आप नोट्स मत बनाइए, हमारा मंथली यूनिकॉर्न पीडीएफ आता है उससे पढ़िए, आप टाइम बचा लेंगे ज़्यादा। आपको क्वांट भी करना है, रीजनिंग करना है, इंग्लिश, तो आपको टाइम मैनेज करना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है। ध्यान देना जो नए बच्चे मेरी क्लास में, अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो प्रॉपर फॉलो कीजिए, आप ये क्लास कीजिए, नाइन थर्टी वाली क्लास कीजिए और हमारे मंथली यूनिकॉर्न से रिवीजन कीजिए। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाता है वैसे भी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे न्यूज नंबर टू की दोस्तों। हाँ, तो न्यूज नंबर टू हमारा क्या है, हम फिर से बात करेंगे सरकारी अपॉइंटमेंट की। देखिए दोस्तों, नाम है सुनील शर्मा, ठीक, ये अपॉइंट हो रहे हैं डायरेक्टर, ठीक है, इस कहां पर, in the department of school education and literacy, in the department of school education and literacy. कैसे याद करोगे? सुनील शर्मा एक हमारे सर हैं रीजनिंग के, पुनीत शर्मा नाम है उनका, और हमारे टीम में वो सबसे बड़े हैं एज में, लेकिन लगते हैं कि छोटे स्कूल जाते होंगे। तो ऐसे याद कर लो कि यार पुनीत शर्मा हमारे सर तो स्कूल जाते हैं। मैं केवल ट्रिक बता रहा हूँ, मैं किसी का मजाक नहीं उड़ा रहा, अब तुम लोग कंप्लेन मत कर देना मेरी। तो पुनीत शर्मा याद कर लो तो सुनील शर्मा दोस्तों हो जाएगा। हाँ, ये क्या पॉइंट है, director in the department of school education literacy. दोस्तों देख लो यहाँ पे पॉइंट हमारा सुनील शर्मा, हाँ डायरेक्टर अपॉइंट है दोस्तों in the department of school education literacy under the ministry of education दोस्तों। हाँ, तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो। सुनील शर्मा अपॉइंट हुए director in the department of school education literacy दोस्तों। कैसे याद करेंगे? पुनीत सर छोटे लगते भी हैं, मतलब ऐसे हैं बड़े वो, है ना, छोटे लगते हैं तो अपना बैग वगैरह लेकर स्कूल जा रहे हैं, कहानी एक इमेजिन कर लो। अब बस पुनीत शर्मा आंसर मत कर देना, मान लो ऑप्शन में आ गया सुनील शर्मा नाम बेटा इनका। हाँ, तो इस तरीके से आप डरते नहीं डरते डर, अब देखो यार तुम लोग मुझे <laughs> देखो भाई ऐसा है, मैं यूट्यूब देखता रहता हूँ हमेशा। आपको कभी देखा कि मैं कभी यूट्यूब पर आया हूँ, कभी मैं कुछ बोला है? आप देखो कि आजकल बड़ी कंट्रोवर्सी चलती है, है ना, कोई एजुकेटर कुछ बोलता है, कुछ कोई बोलता है, लेकिन हम लोग, मैं कुछ बोलता हूँ कभी? तो मैं तो बहुत डरता हूँ बेटा यूट्यूब पे आने से, बोलने से। मैं तो इतना डरता हूँ कि मैं अपने फ्लैट में लाइट, अपने रूम का लाइट जला के सोता हूँ बेटा, इतना मैं कोमल हृदय का हूँ, तो डरता हूँ मैं, हाँ भाई डरता हूँ, क्या किया जाए भाई। हाँ तो गाइस यहाँ पे हमारे सामने इंफॉर्मेशन आप देख लीजिए, आगे बढ़ते हैं भाई। About the ministry of education दोस्तों, तो हमारे देश के केंद्रीय मंत्री कौन है भाई? धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, ठीक दोस्तों। और राज्य मंत्री कौन है? तो कई लोग हैं, सुभाष सरकार, अन्नपूर्णा देवी यादव जी और राजकुमार रंजन सिंह जी दोस्तों। ये तीन लोग मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में। किसी पॉइंट को आप हल्का ले नहीं सकते हैं, वरना आप वही बोलेंगे जो मैं चैट में देख रहा था बहुत सारे वीडियोस में कि सर हमने जो पढ़ा था वो क्वेश्चन में ही था, आंसर मिल ही नहीं रहा था। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम पूरी इंफॉर्मेशन नहीं पढ़ते हैं। कभी भी एग्जाम में कहीं से भी कोई क्वेश्चन बन सकता है जो आज का पैटर्न है, तो आपको ये बात समझनी पड़ेगी दोस्तों, है ना। आगे बढ़े भाई लोग दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपसे हमारी न्यूज नंबर थ्री की दोस्तों। और ये इंफॉर्मेशन एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, इन तीनों इंफॉर्मेशन का एग्जाम देखिए एग्जाम के लिए। हाँ तो गाइस इनका नाम क्या है? वेनसाई झांग। वेनसाई झांग दोस्तों, नाम से लग रहा है कि चाइना से बिलोंग करते हैं। वेनसाई झांग इनका नाम है बेटा। हाँ ये दोस्तों अपॉइंट हुए हैं वर्ल्ड बैंक ग्रुप। गाइस आपको पता है ना, मैंने कई बार पढ़ाया भी आपको कि वर्ल्ड बैंक कोई अकेली बॉडी नहीं, वर्ल्ड बैंक के पांच पार्ट हैं, इसे मिलाकर हम क्या बोलते हैं? वर्ल्ड बैंक ग्रुप बोलते हैं दोस्तों। हाँ, as the MD and the chief administrative officer दोस्तों, ठीक। तो वेनसाई झांग की बात करें दोस्तों, ये पॉइंट हुए हैं वर्ल्ड बैंक ग्रुप के एमडी और सीईओ। पूरी इंफॉर्मेशन यहां पर देखिए दोस्तों, वेनसाई झांग चाइना से बिलोंग करते हैं। ये दोस्तों अपॉइंट हुए हैं MD and CEO of the World Bank Group. World Bank Group यानी जो पांचों पार्ट की हम बात कर रहे हैं, तो ये वर्ल्ड बैंक ग्रुप के एमडी एंड सीईओ अपॉइंट हुए हैं। ये बड़ी इंफॉर्मेशन है और किसी भी एग्जाम में ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, तो देख लेना बेटा। तो यहां पे दोस्तों हमारे सामने इंफॉर्मेशन आपको हमने दिखा दी, ठीक है, तो यहां पे देखिए इंफॉर्मेशन, तो हम क्या बात कर रहे हैं, तो इतनी इंफॉर्मेशन काफी आपके लिए दोस्तों। आगे बढ़ेंगे और हम बात करेंगे न्यूज नंबर फोर की। दोस्तों न्यूज नंबर फोर जो हमारी आ रही है, ये भी आपके एग्जाम के लिए अच्छा पॉइंट है, मतलब एग्जाम के लिए दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है।
नाम क्या है? गीता बत्रा। तो Geeta Batra historic appointment to the World Bank GEF. अब बेटा ये क्या होता है, सुनना बहुत ध्यान से। हाँ, तो गीता बत्रा लिखा है हिस्टोरिक अपॉइंटमेंट, क्यों दोस्तों? मतलब इन्हें क्या बोला है, ऐतिहासिक नियुक्ति बोला गया। क्यों दोस्तों? क्योंकि गीता बत्रा इंडिया से बिलोंग करती और इंडिया दोस्तों डेवलप कंट्री तो है नहीं, तो पहली बार दोस्तों किसी नॉन डेवलपिंग कंट्री की एम्प्लॉय या सिटीजन इस, इस ग्रुप में शामिल हुई है दोस्तों। अब ये ग्रुप है क्या, पहले उसके बारे में बात करते हैं। देखिए हम क्या बात कर रहे हैं, देखो गीता बत्रा दोस्तों नाम इनका है, ठीक। ये अपॉइंट किस पोस्ट पर हुई है? ये अपॉइंट हुई है डायरेक्टर, ठीक, of the independent evaluation officer, IE दोस्तों, director of the independent evaluation officer of the World Bank global environment facility दोस्तों। हाँ देखो भाई, इसका बेटा मतलब क्या है दोस्तों, वर्ल्ड बैंक ने क्लाइमेट एक्शन, जो क्लाइमेट एक्शन चल रहा है दोस्तों, उसके लिए एक फंड बनाया था जिसका नाम क्या है, ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी। तो इसमें जो फंड डोनेट हो रहा है वो कहां से हो रहा है और ये पैसा कहां पे खर्च हो रहा है बेटा, इन सबको इवेल्युएट करने के लिए बेटा क्या होते हैं, डायरेक्टर होते हैं। Director in of the independent evaluation office, ठीक, फिर से बोलो, director of the independent evaluation office of the World Bank global environment facility. ध्यान देना, director of the independent evaluation office of the World Bank global environment facility. तो सिंपल करो, वर्ल्ड बैंक के ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी की हम बात कर रहे हैं, ठीक बेटा। क्या बोला गया, इसमें एक इंडिपेंडेंट इवेल्युएशन ऑफिस होता है, यानी जो इवेल्युएट करता है कि पैसा कहां खर्च हो रहा है, कहां से आ रहा है, उसकी डायरेक्टर बनी। तो director of independent evaluation office of the World Bank global environment facility. अब देखो क्या बोला गया, तो Geeta Batra become the first women from a developing country to assume this prestigious role दोस्तों। तो Geeta Batra become the first women from a developing country, जो मैंने बोला बेटा कि भाई ये पहली लेडी है, पहली वुमेन है दोस्तों जो किसी डेवलपिंग कंट्री से बिलोंग करती हैं और इस पोस्ट पर आई हैं, जो बड़ी पोस्ट है। इसके पहले गाइस क्या था कि किसी भी फीमेल को जो डेवलपिंग कंट्री से बिलोंग करती हैं उन्हें कभी अपॉइंट नहीं किया गया था। तो ये अपने आप में बड़ी इंफॉर्मेशन दोस्तों है, ठीक है गाइस। तो एक पॉइंट आपके सामने ये हो गया दोस्तों, ठीक है। तो गाइस यहां पर आपको चीजें याद करनी पड़ेंगी, देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, वर्ल्ड बैंक दोस्तों। वर्ल्ड बैंक का establishment year 1944, headquarter Washington DC, member 189, World Bank group दोस्तों। तो यहाँ पांच पार्ट हैं, आईबीआरडी, आईडीए, आईएफसी, मीगा और आईसीआरडी। मैंने दो, इसको बेटा हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं वर्ल्ड बैंक ग्रुप। तो जिन बच्चों को नहीं पता है, वर्ल्ड बैंक पता है आपको, बट आपको वर्ल्ड बैंक ग्रुप नहीं पता है, तो ये पांच पार्ट हैं दोस्तों, नाम सामने लिखा हुआ है, आईबीआरडी, आईडीए, आईएफसी, मीगा और आईसीएसआईडी।
दोस्तों अजय बंगा इस समय वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट हैं और चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है बेटा? भारत के इंदरमित गिल, ये वर्ल्ड बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री हैं। तो वर्ल्ड बैंक का स्टैटिक जी इज वेरी इंपॉर्टेंट। कब स्टैब्लिशमेंट हुआ, कितने मेंबर कंट्री हैं, कौन इसका प्रेसिडेंट है, ये सब पॉइंट आपके किसी भी एग्जाम में आ सकता है दोस्तों। तो यहां पर एक पॉइंट देख लीजिएगा, ठीक है, आगे बढ़े। ठीक दोस्तों, तो यहां पर एक पॉइंट हमने एक्सप्लेन कर दिया। अच्छा, अब रिवीजन की दोस्तों बात कर लेते हैं। तो recent appointment in banking and insurance sector दोस्तों, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, देखिए आशीष विजयकर दोस्तों, इन्हें एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया गया था एसबीएम बैंक इंडिया, मतलब State Bank of Mauritius India दोस्तों। राजीव मंत्री दोस्तों, ये अपॉइंट हुए थे chief financial officer of the Bandhan Bank, कई बार आपको रिवाइज करवाया गया है। मिस्टर ए कृष्ण कुमार दोस्तों, ये अपॉइंट हुए थे non executive chairman of the board of UCO Bank, UCO Bank दोस्तों। श्रीनिवास श्रीधर, ये वही same point, non executive chairman of the board of the Indian Overseas Bank. M R Kumar, ये part time non official director and the non executive chairman of the Bank of India बने थे। सरकारी बैंकों की अपॉइंटमेंट हमेशा एग्जाम के लिए जरूरी होता है, तो ध्यान से देख लीजिएगा दोस्तों। एक बार की बात है, <clears throat> जब मैंने अपनी जॉब छोड़ी, प्राइवेट जॉब छोड़ी और मैं घर आया और मैं मतलब मैंने कोई निर्णय लिया कि मुझे करना क्या है। मुझे मैंने अपनी मैंने एमबीए किया, पहले मैंने बीबीए किया, अपने पिताजी के पैसे खर्च करवाए वहाँ पर, फिर मैंने एमबीए किया दोस्तों, पापा ने पैसे दिए, मेरे पास थे नहीं पैसे। फिर मैं जॉब करने चला गया लखनऊ में, बाइक वाइक ले घूमना फिरना, सैलरी आ रही थी, खर्च हो जाना पूरा। जब मैं घर पर गया जॉब छोड़कर, तो पहले तो पाँच छः दिन कुछ नहीं हुआ, लेकिन फिर मुझे लगा कि यार जो मेरे पेरेंट्स हैं ना, उनके आंखों में जो मेरे लिए एक्सपेक्टेशंस था, जो खुशी, वो बड़ी कम होने लगी। बीइंग अ बॉय, बीइंग अ, मतलब आप बोल सकते हो कि मतलब कि मैं अपने फैमिली में किया लड़का हूँ अपने फैमिली में, तो एक होता एक्सपेक्टेशन। फिर यार मुझे लगा ना कि कभी-कभी मतलब उनको ना मेरी वजह से समाज में छुपना पड़ता है, मतलब होता है ना कि यार आपका बेटा क्या कर रहा है, वो क्या बोले, घर पड़ा होगा। अच्छा, मैं भी थोड़ा समझदार था, मुझे लग गया कि ऐसा होगा, ऐसा हो रहा है मेरे साथ। वहां से मुझे मोटिवेशन मिला कि यार मुझे तैयारी करनी चाहिए, मुझे करना चाहिए लाइफ में। अब मेरे पास इतना समय, अगर मैं निर्लज्ज होता, मैं बेशरम होता, मैं इतना बेशरम होता कि मैं सुबह, इतने सुबह उठकर साढ़े आठ बजे मैं किसी कर, किसी सर की क्लास में मैं जाता और वहां मैं फेक आईडी बनाता जो अपनी आईडी से मैं गर्ल्स को बोलता। अगर मैं इतना निर्लज्ज होता तो मैं आज कुछ ना कर पाता। ऐसे लोग भी हैं दुनिया में जिन्हें ना अपने फादर की पड़ी है, ना अपने मदर की पड़ी है, जिन्हें अपने ऊपर शर्म भी नहीं आती, जो क्लास में आते हैं और टारगेट करते हैं गर्ल्स पर, क्योंकि लड़कियां ना इनसे बदतमीजी से बोलेंगी ना अब्यूज करेंगी, लड़के तो बोल देते हैं बदतमीजी से दोस्तों। तो मेरा मानना हमेशा ये होता है कि पहले तो ये काम करना नहीं चाहिए, दूसरी बात आप काम करें तो आप किसी गर्ल्स को टारगेट मत करें यार, है ना, वो आपसे ये नहीं बोलती इस तरीके से।
तीसरी बात यार, ये सब मत किया करो, करियर खराब हो जाएगा क्लास में, चैट में बेटा, ध्यान देना इस बात को मेरे, ये काम नहीं करना चाहिए। अरे मर्द हो तो ठीक है, लो एक काम करो, ये मेरा फोन नंबर ले लो यार, हाँ, और मुझे फोन कर लो एक बार, हाँ एक बार फोन कर लो, दो मिनट में जहां होगे वहां तुम्हें हिसाब दिखा देंगे, तुम्हें लेसन सिखा देंगे तुम्हें, दो मिनट लगेगा, ठीक है। मत क्या करो यार, इस बच्चे हो, पढ़ो लिखो। चलिए भाई लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन क्या दोस्तों हमारा, देखिए यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पर हम क्या बात कर रहे थे, यहाँ पर हम बात कर रहे थे वर्ल्ड बैंक की। अच्छा अभी हमें देखना कि लोग कितने निर्लज्ज होते हैं, इसके बाद भी क्या वो आते हैं कि नहीं आते हैं, हमें यह भी देखना। अच्छा सीखना भी इससे, इससे हमें सीखना भी है, जो मैंने कुछ बोला आप लोगों से, है ना दोस्तों। बैंकिंग फाइनेंशियल इग्नोर, देखिए एक बात समझिएगा, इग्नोर कैसे कर दें बेटा। यहाँ पर अगर हम पढ़ाते हैं, जी जान से पढ़ाते हैं आपको, आपके हम लिए नॉलेज के रहते हैं, कोई कमेंट करता है तो देखो बोलना चाहिए, है ना। क्या मतलब हमेशा इग्नोर करने से मतलब नहीं होता है ना। क्या हम इतने मजबूर हैं कि अपनी क्लास में हम ऐसे होने दें? ऐसा भी नहीं सकता। <laughs> बैंकिंग फाइनेंस एंड इकोनॉमी। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की। दोस्तों हमारा नेक्स्ट सेगमेंट क्या है, यहाँ दोस्तों हम क्या बात कर रहे हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में। हाँ तो Asian Development Bank approve 23 million USD to India to construct the IFI inside GIFT City. दोस्तों इसका बेटा मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं, यहां पर हम बात कर रहे हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक की। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है, एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है, इसने दोस्तों क्या किया, इसने हमारे गिफ्ट सिटी में गाइस, मैंने आपको बहुत पहले भी गिफ्ट सिटी के बारे में इंफॉर्मेशन दी है, G I F T GIFT City दोस्तों मैंने आपको पहले बोला हुआ है। जिस तरह से गाइस दुनिया में हब है, फॉर एग्जांपल अगर आप बात करते हैं सी एस I T company की, तो इनका हब दोस्तों कहाँ पे है, यूएसए कैलिफोर्निया में। वैसे दोस्तों हमारे देश में हमारी सरकार चाहती है जितने भी बैंक्स हैं, फाइनेंशियल सेक्टर कंपनीज हैं, एनबीएफसीज हैं, इनका अपना हब हो, कहाँ पे, गुजरात में गांधीनगर में गिफ्ट सिटी। तो ऐसे क्या बात हो रही है, गुजरात के गांधीनगर में जो हमारा गिफ्ट सिटी दोस्तों है, हाँ इसमें एक आईएफआई, इसका बेटा मतलब क्या हुआ, international fintech institute, international fintech institute, इसको भी डेवलप करने के लिए एडीबी ने हमें 23 मिलियन डॉलर का लोन दिया दोस्तों। हाँ देखो क्या इंफॉर्मेशन पूरी है। तो भारत सरकार की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, इसने 23 मिलियन डॉलर का लोन दिया है। किसे दिया है दोस्तों, एडीबी ने दिया है हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। अमाउंट कितना है, 23 मिलियन डॉलर। क्यों दिया गाइस वो, तो क्यों दिया है, development of the international fintech institute, development of international fintech institute at Gujarat, वही मतलब गिफ्ट सिटी, आप पूरा ये देख लो यहाँ पर, ठीक है।
अच्छी इंफॉर्मेशन है। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक गाइस हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लोन दे रहा है 23 मिलियन डॉलर का। क्यों दे रहा है दोस्तों? ताकि हमारे गिफ्ट सिटी गुजरात में एक इंटरनेशनल फिनटेक इंस्टीट्यूट बन पाए दोस्तों। मतलब गाइस फिनटेक का मतलब क्या हुआ? फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी। जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों पेमेंट एग्रीगेटर कंपनीज, यूपीआई की हम बात कर रहे हैं, ये सब इसके एग्जांपल्स हैं। तो इनको डेवलप करने के लिए भारत में इंटरनेशनल फिनटेक इंस्टीट्यूट बनेगा। कहाँ बनेगा? गिफ्ट सिटी बनेगा। अमाउंट आपके सामने है, कौन लोन दे रहा है वो भी सामने आपके दोस्तों। तो एक पॉइंट हमारे सामने जो हमने दे दिया। ठीक दोस्तों, तो यहाँ पर एक पॉइंट हमने आपको पढ़ा दिया। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, चलिए। सो गाइस हम लोग क्या बात कर रहे थे? हम लोग बात कर रहे थे एडीबी की 23 मिलियन डॉलर लोन की बात कर रहे थे to India to construct the IFI inside GIFT City. पूरी इंफॉर्मेशन आपके सामने है दोस्तों। हालांकि इस बार स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे तो नहीं बने कि किसने कितना लोन दिया, बट क्वेश्चन बनते हैं हमेशा। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों देखो, पहले हम बात करते हैं गिफ्ट सिटी के दोस्तों। हाँ, तो गिफ्ट सिटी का एस्टेब्लिशमेंट ईयर 2015, हेडक्वार्टर गांधीनगर गुजरात, और एमडीसीईओ तपन रे। तपन रे एमडीसीईओ हैं और ये दूसरे अपॉइंट हुए हैं दोस्तों। ठीक, इसके पहले इंजेती श्रीनिवास थे। इसके पहले कौन थे? इंजेती श्रीनिवास। ये कौन थे? MD CEO of the GIFT City. अभी कौन है? तपन रे, इसे याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, चलिए next point, Asian Development Bank establishment year 1966, headquarter Manila Philippines, total country 68, Albert Park chief economist और प्रेसिडेंट हैं मसातसुगु अस्कावा इसके। हाँ, और ये 10वें प्रेसिडेंट हैं एडीबी के। तो स्टैटिक पॉइंट भी याद रखिएगा हमेशा, ये टेंथ प्रेसिडेंट हैं एडीबी के। तो एक इंफॉर्मेशन आपके सामने दोस्तों, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर हम क्या बात करेंगे, यहां पर आपसे हम बात करने वाले हैं रिसेंट ग्रांट, मतलब रिसेंट अभी एडीबी ने हमें कहां कहां लोन दिया है। फॉर एग्जांपल दोस्तों यहां शुरू करते हैं, देखिए सो गाइस अगर हम एडीबी की बात करें तो एडीबी ने दोस्तों हमें दिया है लोन कितना, 200 मिलियन डॉलर का। कहां बेटा दिया है? तो असम इंडिया में जो ब्रह्मपुत्र रिवर का इरोजन है, मतलब जो मिट्टी कटा से रोकने के लिए, असम में ब्रह्मपुत्र रिवर में दोस्तों जो फ्लड की वजह से इरोजन होता है उसको रोकने के लिए। हाँ, और देखिए 100 मिलियन डॉलर तो किसे दिया है? त्रिपुरा को दिया है।
ठीक, तो एडीबी ने कहां कहां लोन दिया है? त्रिपुरा को 100 मिलियन डॉलर, असम को 200 मिलियन डॉलर, और देखिए यहाँ पे इसके अलावा दोस्तों एडीबी ने हमारे देश में गाइस अगर हम बात करते हैं हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को 37 बिलियन जापानीज येन यानी करीब 250 मिलियन डॉलर का लोन दिया है। क्यों दोस्तों? Delhi Meerut regional rapid transit system के लिए। और देखिए एडीबी ने हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को 98 मिलियन डॉलर का लोन दिया दोस्तों। क्यों दिया? हॉर्टिकल्चर फार्मर्स के लिए, मतलब बागवानी वाले किसान के लिए। तो ए पॉइंट आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है गाइस, याद रखिएगा। तो यहाँ पे हमने क्या बात की आपसे? तो यहाँ पे हमने आपसे बात किया एडीबी के कुछ रिवीजन पॉइंट की। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कहां कहां कितना लोन दिया। अगर हम लेटेस्ट की बात करें तो ये आपके सामने लेटेस्ट है, ये वाला पॉइंट, इसे आप लोग याद कर सकते हैं एग्जाम के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। एक क्वेश्चन पूछा गया, एडीबी ने दोस्तों उत्तराखंड सरकार को पावर सिस्टम के लिए कितना पैसा उधार दिया? एडीबी ने उत्तराखंड सरकार को पावर सिस्टम के लिए कितना पैसा उधार दिया, ये आपसे पूछा गया। यहां पे दोस्तों आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो यहां पे गाइस आंसर हमारा हो जाएगा 200 million dollar, option number C. 200 million dollar, option number C is the right answer. दोस्तों एक पॉइंट हमारा ये हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए सो गाइस आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे, अच्छा एक क्वेश्चन और भी है, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कितने बिलियन डॉलर लोन देने की बात बोली है टू रिन्यू एनर्जी? ठीक, कब के लिए गाइस? अंटिल 28 तक। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक हमारे देश के रिन्यू एनर्जी ग्लोबल कंपनी को 28 तक कितना अमाउंट लोन बांटेगा, ये एग्रीमेंट साइन हुआ उनके बीच में। यह दोस्तों आंसर हमारा क्या हो जाएगा? यहां पे आंसर हमारा क्या हो जाएगा? Our answer is 5.3 billion dollar, option number E दोस्तों, 5.3 billion dollar, option number E is the right answer. ये दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन था। आगे बढ़ेंगे, अब दोस्तों बात करेंगे न्यूज नंबर 2 की, और यहां पर हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सर्कुलर की बात करेंगे। दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की न्यूज क्यों इतनी इंपॉर्टेंट होती है? आपने देखा होगा state bank of India clerical में दो शिफ्ट पेपर भी हुए हैं, और शिफ्ट 1 में शिफ्ट 2 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से कितनी इंफॉर्मेशन आई है। ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन दोस्तों आए हैं, तो इसीलिए रिजर्व बैंक की इंफॉर्मेशन हमेशा एग्जाम के लिए जरूरी होती है। यहां क्या बोला गया देखिए, Reserve Bank of India allow banks and non bank दोस्तों, ठीक, यानी बैंकों को भी और नॉन बैंकिंग कंपनी को दोस्तों, हाँ, टू इशू पीपीआई, ठीक, टू कम्यूटर्स, मतलब यहाँ पे हो गया यात्री, जो हाँ यात्रियों के लिए, फॉर द पब्लिक ट्रांसपोर्ट। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बैंकों को और नॉन बैंकिंग कंपनीज को ये अप्रूवल दे दिया है कि आप लोग पीपीआई इशू कर सकते हैं to commuters for the public transport. मतलब ऐसे यात्री जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करते हैं, फॉर एग्जांपल मेट्रोस की हम बात कर लें, हम बसेस की बात कर लें, उनकी बात हो रही दोस्तों यहाँ पे। अब क्वेश्चन यहाँ पर ये बनता है कि व्हाट इज पीपीआई, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब आप लोग जानते हैं। देखिए दोस्तों, what is the meaning of PPI, इसका मतलब क्या है? हाँ, इसका मतलब है prepaid payment instrument. Prepaid payments instrument, इसका बेटा मतलब क्या हुआ? इसे हम क्या बोलते हैं? पीपीआई बोलते हैं, ठीक। तो पहले आपको ये समझना पड़ेगा सर ये क्या मतलब पहली बार ऐसा हो रहा है, मतलब क्लियर नहीं हो पा रहा है कि मतलब फॉर द ट्रांसपोर्टेशन इसका मतलब क्या हुआ। देखिए दोस्तों, प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट आप लोग जानते हैं। आप लोग कैसे जानते हैं? मैं आपको एग्जांपल देता हूं बेटा। हमारा डेबिट कार्ड है, डेबिट कार्ड ये भी दोस्तों क्या है? प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट है। क्यों दोस्तों? What is meaning of prepaid, यानी आपने पैसा पहले ही जमा कर दिया और उस पैसे का यूज आप करेंगे दोस्तों। जैसे फॉर एग्जांपल गाइस, अगर हम बात करते हैं ओला मनी, जानते हैं आप ओला मनी? ओला मनी बेटा क्या है कि ओला आप यूज करते हो अगर कैब में, तो वहां ओला मनी का ऑप्शन आता है जहां पर आप वॉलेट में पहले ही पैसा रख सकते हैं। एयरटेल मनी दोस्तों, यानी एयरटेल ऐप पर आप पहले ही पैसा रखो और उससे आपका रिचार्ज होता रहेगा दोस्तों। फॉर एग्जाम्पल पेटीएम वॉलेट है ना, तो प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट हम लोग पहले ही जानते हैं। गिफ्ट कार्ड दोस्तों, गिफ्ट कार्ड, जिन बच्चों ने मुझसे बैंकिंग अवेयरनेस पढ़ा, मैंने गिफ्ट कार्ड पढ़ाया आपको दोस्तों, गिफ्ट कार्ड। तो प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट तो पहले से भी थे, लेकिन दोस्तों क्या लिखा है? पब्लिक ट्रांसपोर्ट। अब मैं एग्जांपल देता हूं दोस्तों, क्या पब्लिक ट्रांसपोर्ट में कोई प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट नहीं था? जी है, Delhi metro card, Lucknow metro card दोस्तों। मेट्रो कार्ड बेटा क्या होता है, आप जाते हो मेट्रो में, कैश देते हो, तो जो, जो ये, अ, मतलब मेट्रो वाले एम्प्लॉय हैं ये आपको एक कार्ड दे देते हैं जिसमें वो पैसे पड़े होते हैं और आप इसका यूज कर सकते हैं दोस्तों। तो अभी तक क्या नियम था गाइस, अगर आप ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन की, तो हमारे देश में बैंकों को ये अलाउ नहीं था कि वो प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट लॉन्च कर सकते हैं। बट दोस्तों अब क्या है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बैंकों को और एनबीएफसी को अलाउ कर दिया कि अब आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए भी प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट लॉन्च कर सकते हैं। इसका बेटा मतलब क्या हुआ कि अगर अब आपको डीएमआरसी का मेट्रो कार्ड चाहिए तो आपको मेट्रो नहीं, आप बैंक भी जाओगे ना तो मिल जाएगा वहां से। इससे ये फायदा हो जाएगा दोस्तों कि आपको लंबी लंबी लाइन में लगना नहीं पड़ेगा। आपके घर के आसपास कोई बैंक है, आप जाओ वहां से ले लो दोस्तों। तो कहने का मतलब पहले समझो कि ये प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट पहले भी थे, ये पहले भी काम कर रहे थे, बैंकों के अलग थे और ये मेट्रो कंपनी ये सब इनके अलग थे। अब बेटा क्या बोला गया कि जो बैंक है वो भी ट्रांसपोर्टेशन के लिए प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट लॉन्च कर सकते हैं। अगर आपको एग्जाम्पल क्लियर नहीं हो रहा है फिर समझ लो, ट्रांसपोर्ट के लिए प्रीपेड पेमेंट दोस्तों, मैं example metro card, metro card is the best example दोस्तों। मेरी बात समझ में आ रही है?
देखिए अब हम क्या बात करेंगे जो ध्यान से, क्या हम बात कर रहे हैं, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपने मास्टर डायरेक्शन में चेंज कर दिया दोस्तों, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपने मास्टर डायरेक्शन जो कि प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट पे था उसको चेंज कर दिया, अमेंड कर दिया, to permit authorised bank and non bank PPI issuers to issue PPI for the making payment across the various public transport system. दोस्तों यहां बेटा क्या बोला गया, permit authorised bank and non bank PPI user. बेटा इसका बेटा मतलब क्या हुआ, जैसे मैंने क्या बोला, ओला मनी ये बैंक तो नहीं है, एयरटेल मनी ये बैंक तो नहीं है, पेटीएम वॉलेट ये बैंक तो नहीं है, पेटीएम की बात कर रहे हैं, बट ये लोग भी अपना, अ, प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट लॉन्च करते हैं। तो आप चाहे बैंक हो, आप चाहे नॉन बैंक हो, अगर आप पहले से प्रीपेड वाला काम कर रहे थे तो अब आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी काम कर सकते हैं। तो एक इंफॉर्मेशन आपके सामने ये है दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़िए, अब क्या बोला गया, this instrument, this instruction by Reserve Bank of India is issued under section 18, ठीक, read with the section 10(2 of Payment and Settlement System Act 2007 दोस्तों। इसका बेटा मतलब क्या हुआ, तो रिजर्व बैंक को पावर कहां से मिली कि अपना वो, अपना जो नियम वो चेंज कर दें। तो बेटा क्या बोला गया, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहां से पावर लिया है, तो payment and settlement system act 2007 के सेक्शन 18 और सेक्शन 10 इससे लिया है पावर दोस्तों। मतलब ये वो सेक्शन है और ये वो एक्ट है जो रिजर्व बैंक को पावर देता है कि Reserve Bank of India prepaid payment instrument के लिए अपने गाइडलाइंस निकाल सकते हैं। तो एक इंफॉर्मेशन ये हमारा ये हो गया, ठीक है। तो ये तो रट्टा मारना पड़ेगा आपको, ये समझना पॉइंट ही नहीं है दोस्तों। Section 18, section 10 of the Payment and Settlement System Act 2007। आगे बढ़िए, अब बेटा देखो, अब दोस्तों ये पीपीआई होते कैसे? अगर मान लो आपके जैसे फॉर एग्जांपल जब मैंने आपको पढ़ाया था कि डिजिटल पेमेंट इंडेक्स, तो मैंने क्या बोला था कि इंफॉर्मेशन कभी-कभी उसके स्टैटिक पॉइंट से पूछी जाती है। आप देखिए यहाँ पर दोस्तों, यहां पर हम बात कर रहे हैं पीपीआई की। तो बेटा ये पीपीआई कैसे होते हैं पहले हम वो देख लें। देखो क्या बेटा बोला गया, तो टाइप्स ऑफ पीपीआई दोस्तों, तो क्या बोला गया गाइस, देखो कि जो आपके पीपीआई होते हैं ये दो तरह के होते हैं। पहला बेटा क्या, पहला स्मॉल पीपीआई दोस्तों, हाँ पहला स्मॉल पीपीआई, पहले ये देख लो दोस्तों। दूसरा क्या बोला गया, दूसरा फुल केवाईसी पीपीआई। मैं जैसे आपको पढ़ा रहा हूं वैसे ही पढ़ना। प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट दो तरह के होते हैं, एक स्मॉल एक फुल। अब बेटा स्मॉल का मतलब क्या हुआ दोस्तों, स्मॉल का बेटा मतलब हुआ कि आपका केवाईसी नहीं है इसमें दोस्तों, आपका केवाईसी नहीं है, आप कोई एप्लीकेशन, कोई वॉलेट, कोई कार्ड यूज कर रहे हो बेटा, लेकिन आपने उसमें अपना केवाईसी नहीं दिया हुआ है, मतलब अपना आधार कार्ड या अपना जो भी है दोस्तों, अगर आपने नहीं दिया है, इसे हम क्या बोलते हैं, स्मॉल केवाईसी। और अगर आपने अपना पूरा केवाईसी दिया हुआ है, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं फुल केवाईसी पीपीआई दोस्तों। देखिए तो हमने क्या बात किया कि भाई केवाईसी आपका दो, ये, सॉरी देखिए तो मैंने आपसे क्या बोला, मैंने आपसे बोला कि जो आपके प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट होते हैं ये दो तरह के होते हैं दोस्तों। पहला आपका स्मॉल, दूसरा आपका फुल। ठीक, फुल केवाईसी से हम बोलते हैं, फुल केवाईसी पीपीआई, और इसका बेटा होता है स्मॉल। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हो गया विदाउट केवाईसी। ठीक है, तो विदाउट केवाईसी पहले ये समझ लो दोस्तों। ठीक है गाइस, अब देखो हम क्या बेटा बात करेंगे, जो आपके ये स्मॉल पीपीआई होते हैं ये भी दोस्तों आपके दो तरह के होते हैं। तो यहाँ पे लिखा होगा जो आपके स्मॉल पीपीआई ये भी दो तरह के दोस्तों हैं। यहाँ बेटा क्या लिखा हुआ है ध्यान सुनना, ये बहुत डीप की बात हम कर रहे हैं यहाँ पर। हाँ, तो PPI up to rupees ten thousand with cash loading facility, these PPI can be converted into full KYC PPI within 24 month दोस्तों बेटा क्या बोला गया, ऐसे पीपीआई अप टू 10,000 से लिमिट होती है विथ कैश होल्डिंग फैसिलिटी। इसका कैश लोडिंग फैसिलिटी का बेटा मतलब क्या हुआ, देखिए पहले तो अपने माइंड में एक बात बैठा लो। क्या बैठा लो बेटा, अगर आपसे पूछता है स्मॉल पीपीआई दोस्तों इसमें आप लोग कितना पैसा रखते हो बेटा, तो दस हजार रुपए मात्र। अगर आपका केवाईसी नहीं है, अगर आपका केवाईसी नहीं है तो स्मॉल पीपीआई में आपका मैक्सिमम लिमिट होगा दस हजार रुपए। और दोस्तों अगर फुल केवाईसी है बेटा तो इसमें आपकी लिमिट होगी दो लाख रुपए। तो पहले ये याद कर लो गाइस, हाँ ध्यान से, मैं जैसे आपको पढ़ा रहा हूँ कि पीपीआई हमारे देश में दो तरह के होते हैं। कैसे दोस्तों, एक होता है आपका स्मॉल पीपीआई, एक फुल केवाईसी पीपीआई। स्मॉल पीपीआई का मतलब यहां पर केवाईसी नहीं है तो इसकी लिमिट मैक्सिमम टेन के होती है, एंड फुल केवाईसी इसकी लिमिट दो लाख रुपए तक होती है क्योंकि इसमें केवाईसी है दोस्तों। पहले ये समझ लो। अब क्या बोला गया दोस्तों, यहाँ पर देखो कि जो आपके स्मॉल पीपीआई है भी दो तरह के होते हैं। क्या लिखा है, एक लिखा है PPI up to rupees ten thousand with cash loading facility. एक क्या लिखा है, PPI up to rupees ten thousand और क्या लिखा है, with no cash loading facility. इसका बेटा मतलब क्या हुआ, देखिए इसका बेटा मतलब क्या हुआ, कैश लोडिंग का बेटा मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए गिफ्ट कार्ड की बात करते हैं, आपको अपने सिस्टर को कुछ गिफ्ट देना है, आपको क्लियर नहीं हो रहा क्या दें, आप दोस्तों चले गए किसी बैंक में, वहां आपने गिफ्ट कार्ड ले लिया और उस बैंक में आपका अकाउंट नहीं है तो केवाईसी भी नहीं होगी, तो आपने क्या किया, कैश दिया और कार्ड ले लिया। इसे बेटा हम क्या बोलते हैं, कैश लोडिंग। अब क्या लिखा है, विथ नो कैश लोडिंग बेटा, इसका मतलब ऑनलाइन वॉलेट, इसका मतलब ऑनलाइन वॉलेट, इसमें कैश आप नहीं रखते हो, अपने अकाउंट से ही पैसा आप ट्रांसफर कर लेते हो दोस्तों। समझ गए मेरी बात? तो कैश लोडिंग का मतलब जो कैश देके लिया आपने, और नो कैश लोडिंग मतलब जो कैश देके आपने नहीं लिया दोस्तों। तो ध्यान देना मेरी बात। तो यहां मैंने आपसे क्या बात की, कुछ बात भेजे में घुसे तुम लोग की।
ध्यान देना, मैंने पहले क्या दो ऐसे पढ़ना आप लोग को तभी क्लियर हो पाएगा आप लोग, ऐसे पढ़िएगा कि पीपीआई हमेशा दो तरह के होते हैं, स्मॉल और फुल। स्मॉल का मतलब विदाउट केवाईसी, फुल का मतलब केवाईसी इसमें है। लिमिट 10,000, लिमिट 2 लाख। अब यहां हमने क्या की, यहां हमने बात की विद द दो तरह के, एक कैश लोडिंग दोस्तों और एक नॉन कैश लोडिंग। तो कैश लोडिंग का मतलब आपने कैश देकर लिया हुआ है दोस्तों, जहां आपकी केवाईसी नहीं है, जैसे गिफ्ट कार्ड हो गया, और विदाउट कैश लोडिंग जैसे आपके ऑनलाइन वॉलेट होते हैं, ओला मनी, पेटीएम वॉलेट, ये सब दोस्तों, ठीक। तो यहाँ पे दोस्तों हमने आपको इन्फॉर्मेशन समझा दी, थोड़ी सी टफ इन्फॉर्मेशन है, बट आई होप सो कि गाइस आपको इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गई होगी, ठीक है। हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ दोस्तों हमने इन्फॉर्मेशन दी पूरी आपको, ठीक। तो एक बार देख लो ध्यान से आपने क्या क्या पढ़ लिया बेटा, हाँ यहाँ पे ध्यान से किया आप लोग। तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे थे, तो हम चलेंगे अपॉइंटमेंट से। हमने क्या पढ़ा था पहला इन्फॉर्मेशन दोस्तों, सुरेश्वर सिंह, सुरेश्वर बोनाल ये पॉइंट में director in the ministry of heavy industry, पहली इंफॉर्मेशन दोस्तों। फिर हमने क्या पढ़ा, सुनील शर्मा ये पॉइंट में director in the department of school education and literacy, ठीक दोस्तों। फिर हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा वेंकई झांग, ये पॉइंट में MD and CEO of the World Bank Group दोस्तों, हाँ एक पॉइंट हमारा ये हो गया। फिर हमने क्या पढ़ा, गीता बत्रा, ये पॉइंट में director of the independent evaluation office of the World Bank global environment facility, और ये पहली वुमेन है फ्रॉम द डेवलपिंग कंट्री दोस्तों, हाँ ये हमने पढ़ लिया। फिर दोस्तों हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा इंफॉर्मेशन कि एशियन डेवलपमेंट बैंक हमारी सरकार को 23 मिलियन डॉलर लोन दे रहा है to develop international fintech institute. एक पॉइंट दोस्तों हमारा ये हो गया। आगे बढ़ते हैं भाई लोग और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन का क्या हमारे पास था, आ, आ, हाँ ये जो हम भाई पढ़ ही रहे हैं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हमारे देश में बैंकों को और नॉन बैंकों को अलाउ किया है कि आप लोग पीपीआई अब इशू कर सकते हैं फॉर द पब्लिक ट्रांसपोर्ट। मैंने इसका एग्जांपल भी दिया कि ऑलरेडी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में पीपीआई है, जैसे मेट्रो कार्ड जो होते हैं दोस्तों, ऑलरेडी ये है। तो अब बैंक और नॉन बैंकिंग कंपनीज भी इशू कर सकती हैं, जो पॉइंट हमने आपको बताया, ठीक। तो मेन इंफॉर्मेशन तो ये थी हमारी गाइस। हाँ दूसरी इंफॉर्मेशन ये थी सेक्शन 18 और सेक्शन 10 दोस्तों of the payment and settlement system act 2007, एक इंफॉर्मेशन हुई हमारी। फिर आगे बढ़ते हैं, ये हमने आपको बैंकिंग अवेयरनेस पढ़ाया, ये हमने आपको बैंकिंग अवेयरनेस पढ़ाया। ये क्वेश्चन तो एग्जाम बेटा आ भी चुका है कि जो हमारा फुल केवाईसी होता है उसकी बेटा लिमिट क्या है, तो 2 लाख रुपए, अगर स्मॉल पीपीआई है तो 10,000 रुपए दोस्तों। अब इतना डीप में हालांकि लोग पढ़ाते नहीं है कि भाई कैश लोडिंग नहीं लोडिंग तो पढ़ाते नहीं, बट मैंने पढ़ा दिया कि भाई जितना पढ़ ही रहे हैं तो पूरा पढ़ देते हैं ठीक से।
तो यहाँ पे गाइज हमारी इंफॉर्मेशन खत्म होती है, आगे बढ़ेंगे। अब हम क्या बात करेंगे, अब हम बात करेंगे एग्रीमेंट और एमओयूज की दोस्तों। जहां पे हमारे सामने आपके लिए पहली इंफॉर्मेशन क्या है, ध्यान से देखिए। यहां दोस्तों हम क्या बात कर रहे हैं, यहां पर हम बात कर रहे हैं उबर की। हाँ, तो उबर दोस्तों जानते ही आप लोग, तो उबर ने पार्टनरशिप किया है विद द ओएनडीसी। दोस्तों मैं आपसे हमेशा बोलता हूं कि ओएनडीसी की इंफॉर्मेशन आपके एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। तो उबर ने पार्टनरशिप किया है with the ONDC to expand mobility offering in the Uber mobile application. दोस्तों ध्यान सुनिएगा, ये कॉन्सेप्ट क्या है आप दोस्तों पहले पढ़ चुके हो। इसके पहले गाइस नम्मा, ये साउथ की नहीं एक ऑटो, वो भी सेम उबर कंपनी है, इसने भी ऐसा एग्रीमेंट किया था दोस्तों। तो बेटा इसका मतलब क्या है, तो मैंने आपको बताया है कि अभी तो नहीं लेकिन एक दो साल में दोस्तों ओएनडीसी सबको रिप्लेस करने वाला है। मतलब अमेजन फ्लिपकार्ट जो है ना, रिप्लेस का बेटा मतलब क्या होता है, मैंने आपसे बताया है कि ओएनडीसी भी ई कॉमर्स साइट है गवर्नमेंट की, बट ये काम करेगी as a UPI, as a UPI. इसका बेटा मतलब क्या हुआ दोस्तों, जैसे मान लीजिए आपके पास कई सारे बैंक अकाउंट हैं, तो आपने बेटा क्या किया, आपने कोई यूपीआई यूज किया, आपने कोई यूपीआई डाउनलोड किया और अपने सारे अकाउंट को आपने अटैच कर दिया। यानी दोस्तों एक यूपीआई है जिससे अपने आप सारे अकाउंट को अटैच कर सकते हो और चला सकते हो, सेम ओएनडीसी दोस्तों। तो बेटा जैसे आपको एग्जांपल देता हूं, आज के टाइम पर गूगल पर आप कुछ सर्च करो, कोई कुछ भी सर्च करो, कुछ खरीदना है आपको फॉर एग्जांपल दोस्तों, तो कई सारे ऑप्शन आ जाते हैं, फ्लिपकार्ट का, अमेजन का आते हैं ना, सेम ऐसे ही काम करेगा ओएनडीसी दोस्तों। तो बेटा ओएनडीसी पर क्या है कि अब सारे ई कॉमर्स के ऑप्शन मिलेंगे आपको, और it's not about only e commerce for shopping, for the travelling purpose दोस्तों। यानी मान लीजिए आप दिल्ली में हैं, हाँ, और आपके पास दोस्तों कोई सिंगल ऐप नहीं, मतलब आपको देखना कि ओला में हमें गाड़ी मिल रही है कि नहीं मिल रही है, उबर मिल रही है कि नहीं मिल रही है, तो आप ओएनडीसी पर जाओ और सारी सर्विस आपको मिल जाएंगे दोस्तों। लाइक डीएमआरसी की बात कर लें हम लोग, जिसकी बात कर लें, तो बेटा आप यहीं बैठे बैठे मतलब ओएनडीसी से आपका मन, आप डीएमआरसी का मेट्रो टिकट बुक कर लो, आपका मन आप कोई बस टिकट बुक कर लो, आपका मन आप ओला या उबर हायर कर लो वहीं से। तो बेटा इसीलिए ये एग्रीमेंट हुआ है जो हमने आपको समझा दिया। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या इंफॉर्मेशन है दोस्तों। तो उबर इंडिया, ठीक, Uber India system private limited, Uber India मतलब, और open network for digital commerce ONDC, ठीक है। तो Uber India system private limited की हम बात कर रहे हैं और ओएनडीसी की हम बात कर रहे हैं, इनके बीच में एग्रीमेंट साइन दोस्तों हुआ है। अब क्यों दोस्तों हुआ है, तो देखो यहां पर जो लिखा हुआ है वो छोड़ दो, हाँ वो छोड़ दो, आप कॉन्सेप्ट समझो कि मैंने जो पूरा समझाया कि ओएनडीसी कैसे काम करने वाला है और उबर ने क्यों एग्रीमेंट किया है, इससे उबर को क्या फायदा और हमें क्या फायदा दोस्तों। यानी ओएनडीसी प्लेटफॉर्म पर जितने भी मोबिलिटी कंपनियां हैं, अब चाहे वो डीएमआरसी दोस्तों हो, चाहे वो रेड बस हो गाइस, चाहे वो नम्मा प्रोजेक्ट हो, चाहे आपका जो भी है मोबिलिटी, सारे ऑप्शन आपको एक साथ मिल जाएंगे, जस्ट लाइक यूपीआई।
तो बेटा ओएनडीसी क्या है? ये ई कॉमर्स का यूपीआई होने वाला है भविष्य में, तो एक पॉइंट आपके सामने दोस्तों। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, चलिए दोस्तों, ONDC open network for digital commerce, establishment year 2022, headquarter Delhi, और Thampi Koshy is the CEO, Thampi Koshy is the CEO of the ONDC. तो एक पॉइंट दोस्तों हमारा ये हो गया। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, चलिए दोस्तों अब हम बात करेंगे नेशनल न्यूज की। और नेशनल न्यूज में गाइस हमारे पास आपके लिए पहली इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों। हालांकि अगर आप लोगों ने मेरा Reserve Bank of India news class देखा होगा तो मैं उस पर ऑलरेडी ये पॉइंट आपको पढ़ा चुका हूं और मैं फिर से आपको ये पढ़ा रहा हूं। तो एक बार क्या होता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया केवल एक बात बोलती है और फिर फाइनली उसे इंप्लीमेंट कर देती है। तो कहने का मतलब ये इंफॉर्मेशन वो सारे बच्चे पढ़ चुके हैं जो मेरी क्लास देखे थे for the State Bank of India clerical mains, क्या Reserve Bank of India news, वहां मैंने ये पढ़ाया था। देखिए क्या है दोस्तों, यहाँ बेटा हम क्या बात कर रहे हैं, इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम के बारे में दोस्तों। हाँ क्या बेटा लिखा हुआ है, आ, ब्याज समकरण योजना। ये तो थोड़ा टफ है हिंदी में, इंग्लिश में इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम दोस्तों। ये बेटा इसके लिए होता है, ये होता है for the exporters, for the exporter guys. मैंने आपको उस क्लास में समझाया था, मैं फिर से बेटा एक्सप्लेन कर दे रहा हूं दोस्तों। हमें पता है कि अगर हमारे देश में एक्सपोर्ट बढ़ेगा देश का हमारे, तो हमारे देश का विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ेगा, जिससे भारत और मजबूत होगा। लेकिन दोस्तों जरा सोचिए, अगर कोई एक्सपोर्टर है, कोई मैन्युफैक्चरर है, उसे कितनी प्रॉब्लम आती होगी दोस्तों। जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों, मैं मिर्जापुर से बिलोंग करता हूं और हमारे मिर्जापुर में दोस्तों कारपेट इंडस्ट्री काफी बड़ी, और हमारे जो कारपेट हैं दोस्तों, कारपेट वो यूएसए में, यूरोप में एक्सपोर्ट होते हैं। अब क्योंकि मेरे यहाँ खुद कारपेट बनता है तो मैंने देखा हुआ है दोस्तों। अब गाइस कारपेट बना और हमारे पास जर्मनी से ऑर्डर है दोस्तों, और ये सब बाई शिप से जाते हैं गाइस। तो पहले दोस्तों हमें अपना जो कारपेट है वो पहुंचाना पड़ता है बनारस दोस्तों, वाराणसी। वहां दोस्तों ट्रैवलिंग एजेंसीज हैं, मतलब जो काम करती हैं इसका, हमें उन्हें हायर करना पड़ता है। अब दोस्तों वो हमारी जो हमारी कारपेट है वो बेटा लेके जाते हैं कहाँ पे, एमपी लेके जाते हैं, मध्य प्रदेश कोई प्लेस है वहां पर। फिर वहां से कहीं दूसरा होता है बंदा, वो फिर हमारा कारपेट आएगा कहाँ जाएगा, मुंबई जाएगा दोस्तों। कहाँ पर, ये पोर्ट पर जाएगा, जो नवाज ये जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है। तो इस कहने का मतलब कि हमारा कारपेट तो बाद में एक्सपोर्ट होगा, पहले हमारे पास इतने पैसे होने चाहिए कि हम ये ट्रांसपोर्टेशन का पैसा दें। अच्छा ठीक है चलो, हमारा कारपेट पहुंच गया शिप वहां पोर्ट पे दोस्तों। अब क्या बेटा होगा, अब वहां पर हमें एम्प्लॉय चाहिए होंगे जो दोस्तों हमारे कारपेट को निकाले, कंटेनर भरे, शिप पे चढ़ाएं, उसका कॉस्ट कौन देगा भाई? चलो वो कॉस्ट भी दे दिया बेटा। फिर हमारा सामान एक्सपोर्ट होगा, लेकिन सामान एक्सपोर्ट हो गया, इसे हम क्या बोलते हैं, प्री शिपमेंट बोलते हैं, यानी शिपमेंट से पहले खर्चा। उसके बेटा बात क्या हुआ, अब जो गाड़ियां गई हैं आपका सामान लेकर वापस आएंगी तो वापस खाली हाथ आती हैं, तो वो भी पैसा लेती हैं कि भाई हम खाली हाथ आएंगे। यानी कि इस कहने का मतलब कि जो बेचारा एक्सपोर्टर है उसका pre shipment and post shipment, इसका बड़ा खर्चा होता है। हालांकि हालांकि ये खर्चा वो निकाल लेता है बेटा कारपेट बेचकर, उसमें जोड़कर, लेकिन दोस्तों जब कारपेट बेटा बिकेगा, टाइम उसमें लगेगा ना, तब पैसा मिलेगा।
लेकिन जो यहाँ पे ट्रांसपोर्टिंग कंपनी है वो तो पैसे लेंगी ना, पैसा करेंगी। तो बेटा इसके लिए क्या होता है, जो हमारे एक्सपोर्टर होते हैं वो बैंक से लोन लेते हैं, वो बैंक से लोन लेते हैं। अब भाई सिंपल सी बात है, अगर बैंक उनको महंगे रेट पर लोन देगा या हमारे एक्सपोर्टर लोन अफोर्ड नहीं कर पाएंगे तो हमारा एक्सपोर्ट बढ़ नहीं पाएगा बेटा। तो भारत सरकार ने हमारे एक्सपोर्टर को बेटा वो मतलब हेल्प करने के लिए स्कीम निकाली दोस्तों। तो बेटा इस स्कीम में क्या बेटा होता है दोस्तों, इस स्कीम में क्या होता है, देखिए अगर मान लीजिए आप एक्सपोर्टर हैं दोस्तों, आप गए बैंक और आपने बैंक से प्री शिपमेंट के लिए आप पोस्ट के लोन लिया दोस्तों। अब मान लो बेटा ये ब्याज आठ परसेंट है, ठीक, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से क्या बोलती है कि आप इनको आठ परसेंट ब्याज दे दो, लेकिन आप हमसे क्या करो, आप हमसे डिमांड करो तो आपको हम ब्याज का कुछ पैसा वापस कर देंगे दोस्तों। जैसे फॉर एग्जांपल यहां देखिए आप, ये देखिए, तो इंटरेस्ट इक्वेशन इसमें बेटा क्या है, अगर आप मैन्युफैक्चरर हो, आप मर्चेंट हो दोस्तों, एक्सपोर्ट करते हो गाइस, तो बेटा हमारे देश में चार सौ दस ऐसे बेटा प्रोडक्ट हैं जिस पर सरकार आपको टू परसेंट का क्या दे रही है, इक्वलाइजेशन, मतलब ये टू परसेंट आपके अकाउंट में वापस आ जाएगा। आपने आठ परसेंट दिया तो दो परसेंट था वापस, मतलब आपको छह परसेंट पड़ा दोस्तों। और फॉर एग्जाम्पल आप एमएसएमई एक्सपोर्टर दोस्तों तो आपके थ्री परसेंट आपके लिए है, यानी जैसे मान लो बैंक आपसे ले रहा है आठ परसेंट, आप दे दो तो आपका थ्री परसेंट आपको वापस अकाउंट में आ जाएगा। तो ये मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपका जो ब्याज है वो आपको वापस कर देती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल दोस्तों हम लोग का टैक्स कटता है तो सरकार हमारा टैक्स पहले काट लेती है, फिर हम गवर्नमेंट को दिखाते हैं कि भाई हम आईटीआर भरते हैं कि आपने टैक्स तो काट लिया बट हमारे खर्चे और भी हैं, तो सरकार हमें रिफंड करती है। बस वही सेम पॉइंट है दोस्तों। तो यहाँ पे गाइस मैंने आपको पूरा समझा दिया ये है क्या दोस्तों। तो इंटरेस्ट पहले ये बताओ कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? अरे कुछ बोलते हैं तो उसमें लगती है मेहनत, और लगती है मेहनत तो थोड़ा सा अप्रिशिएट करना बनता है ना भाई, यहाँ सर कॉन्सेप्ट क्लियर है, है ना, एक बार बता दो कि क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। सो गाइस यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, interest equalisation scheme extended till June दो हज़ार चौबीस with an additional capital of rupees पच्चीस सौ करोड़ रुपए। तो गाइस कहने का मतलब क्या है कि हमारी भारत सरकार ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम को आगे बढ़ा दिया जून चौबीस तक। और भाई आगे बढ़ाया तो क्या है, देना पड़ेगा पैसा। तो इसके लिए बेटा क्या है, हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कितना पच्चीस सौ करोड़ रुपए का फंड बनाया दोस्तों। पूरी इंफॉर्मेशन यहां पर देखिए हम क्या बात कर रहे हैं। देखिए तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अनाउंसमेंट किया है दोस्तों क्या कि द इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम दोस्तों है फॉर द, देखो लिखा है for the pre and the post shipment, ठीक है, इसे आगे बढ़ा दिया गया है by the government of India till thirtieth June दो हज़ार चौबीस, ठीक, with an additional allocation of rupees पच्चीस सौ करोड़ रुपए। तो एक पॉइंट दोस्तों हमारा ये हो गया।
तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हमें यह इंफॉर्मेशन दी है कि भारत सरकार इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम को आगे बढ़ा रहा है टिल थर्टी जून 2024 तक, और इसके लिए जो एडिशनल कॉस्ट आएगी तो सरकार ने 2500 करोड़ रुपए का अतिरिक्त बजट बना दिया, तो एक पॉइंट है हमारा हो गया। ठीक दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अब क्या बोला गया देखिए यहाँ पे, तो गाइस अगर आपसे पूछेगा एमएसएमई पूछेगा, आप क्या बोलेंगे 3%। अगर पूछेगा फॉर द मैन्युफैक्चरर और मर्चेंट, तो इनके 410 टैरिफ लाइंस मतलब 410 प्रोडक्ट पर आपको 2% का मिल रहा सब्सिडी मिल रही है दोस्तों। तो 2% एंड 3% ये आपको याद करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, देखिए अब बेटा ये स्कीम पहली बार कब आई थी दोस्तों? तो ये स्कीम पहली बार कब आई थी? 2015 में दोस्तों आई थी। ये स्कीम भारत में कौन इंप्लीमेंट करता है? तो DGFT, directorate general of foreign trade, DGFT short में, and reserve bank of India दोस्तों। ठीक, फिर क्या बोला गया? इनिशियली लॉन्च फॉर दोस्तों, तो बेटा 5 साल के लिए अप टू मतलब ये, ये बात हो रही है, इसकी बात हो रही है पहली बार में दोस्तों। तो पहली बार में ये 5 साल के लॉन्च हुआ था, तो एक पॉइंट ये है। अब गाइस अगर अभी की बात कर लें तो जून 30 तक इसे आगे बढ़ा दिया गया 24 के लिए, तो एक पॉइंट हमारा ये हो गया। सो गाइस यहां पर हमने आपको इंफॉर्मेशन समझा दी, आगे बढ़ेंगे दोस्तों और बात करेंगे आपसे हम लोग नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की दोस्तों। और हमारे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या है देखिए, तो गाइस हम बात करेंगे इनॉग्रेशन की, और ये भी न्यूज आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जब भी हमारे देश में कोई मूर्ति, कोई ब्रिज, कोई प्रतिमा, कुछ ऐसा बनता है तो हमेशा वो एग्जाम के लिए जरूरी है दोस्तों। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके state bank of India clerical में क्वेश्चन आया ना कि राम मंदिर पर दोस्तों उसका जो आर्किटेक्ट स्टाइल पूछा गया ना आपसे, क्वेश्चन बनता है दोस्तों, है ना। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में हमेशा बनेंगे। मुझे याद है इसके पहले गाइस जब आपका ये बना था, ये सेंट्रल विस्टा मतलब कि न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग, तो न्यू बिल्डिंग में भी क्वेश्चन पूछे गए थे। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में हमेशा आते हैं दोस्तों। हाँ देखो क्या बात हो रही है, तो prime minister Narendra Modi inaugurate Bharat का इंडियाज लॉन्गेस्ट केबल स्टेट दोस्तों। इसका बेटा मतलब केबल पर पुल टिका है पूरा, हाँ, ब्रिज सुदर्शन सेतु। इसका बेटा नाम क्या होगा? इसका नाम है सुदर्शन सेतु। तो नरेंद्र मोदी जी ने भारत के सबसे लंबे केबल स्टे ब्रिज सुदर्शन सेतु का उद्घाटन किया दोस्तों। ठीक, तो पहली बात तो ये भारत का सबसे लंबा केबल स्टेट ब्रिज है। दूसरा इसका नाम क्या है? सुदर्शन सेतु। तो ये सब पॉइंट आपको ध्यान देने पड़ेंगे। अब ध्यान से पढ़ लो क्या पॉइंट है दोस्तों। हाँ देखो हम क्या बात कर रहे हैं, तो prime minister Narendra Modi inaugurate India longest cable stayed bridge, नाम क्या है? सुदर्शन सेतु दोस्तों। ये कृष्ण जी के चक्र के नाम पे पड़ा हुआ है, इन द गुजरात द्वारका, मतलब दोस्तों कहां पे? स्टेट गुजरात और प्लेस आपका द्वारका में। तो एक पॉइंट आपके सामने दोस्तों ये हो गया, पहले देख लीजिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हम क्या बात कर रहे हैं, देखिए तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है ऐसे, जब हम ब्रिज की बात करते हैं तो ये ब्रिज किसको और किसको कनेक्ट करेगा देखो, तो बेटा ये ओखा और बेयट द्वारका द्वीप दोस्तों। हाँ, तो बेटा कहने का मतलब ये जो पुल बनाया गया ये किसे किसे आपस में कनेक्ट करेगा दोस्तों। हाँ, तो connecting Okha and and Beyt Dwarka island दोस्तों। तो ओखा को बेयत द्वारका आइलैंड जो है उस पर कनेक्ट करेगा। आपको पता ना इसकी द्वारिका गुजरात के मतलब स्टेट में सटा नहीं, द्वारका जो है वो आइलैंड की तरह थोड़ा दूर है, मतलब समुद्र में है। तो ये क्या करेगा बेटा, ये ओखा को बेयत द्वारका से जोड़ेगा दोस्तों, ये मतलब इसका है। तो एक पॉइंट हमारा ये हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, और क्या बोला गया दो, अबाउट द सुदर्शन सेतु प्रोजेक्ट दोस्तों, स्टार्टिंग कब हुई थी 2017 में। ये कनेक्ट करेगा ओखा को to Beyt Dwarka island in Gujarat. अब दोस्तों ये ब्रिज की लेंथ कितनी है, तो इस ब्रिज की लेंथ है 2320 मीटर की दोस्तों। हाँ, 2320 मीटर या फिर 7612 फीट, ठीक। विड्थ ऑफ द ब्रिज कितनी चौड़ाई उसकी है, चौड़ाई 27.2 मीटर दोस्तों, मतलब नवासी फीट विथ 4 लेन गाइस। तो 27.2 मीटर की चौड़ाई है, इसमें 4 लेन की रोड है। फुटपाथ भी दोस्तों, मतलब फुटपाथ की चौड़ाई कितनी है, तो ये आपकी 2.5 मीटर मतलब 8 फीट वाइड फुटपाथ दोनों तरफ, दोनों तरफ। टोटल रोड लेंथ दोस्तों तो बेटा कितनी है ये 2.8 किलोमीटर। दो अब यहां पर आपको डाउट आ सकता है, आप क्या बोलेंगे सर एक बात बताइए, आपने बोला ब्रिज जो है वो है करीब 2320 मीटर यानी करीब 7612 फीट, फिर आप क्या बोले रोड लेंथ 2.8 किलोमीटर, जबकि रोड जो है वो तो ब्रिज बनी रहेगी। देखिए दोस्तों, अगर आप कोई ब्रिज जाते हैं तो बेटा आपने देखा होगा कि ब्रिज का रोड पहले शुरू हो जाता है और ब्रिज बाद में आता है दोस्तों। तो अगर हम रोड की बात करें तो उधर और इधर ब्रिज के जो टोटल लेंथ कितनी है 2.8 किलोमीटर की है, तो इसको ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा। टोटल कॉस्ट दोस्तों 979 करोड़, 979 करोड़ की कॉस्ट है गाइस, ठीक। अब देखिए इसका डिजाइन बेटा इस पर है, देखो तो लिखा है वर्सेस, इसका बेटा मतलब होता है छंद, छंद। तो verses from the Shrimad Bhagavad Gita, यानी गाइस जो डिजाइन लिया गया है वो कहां से लिया गया है, तो गीता के छंदों से दोस्तों। हाँ, और क्या बोला गया, and image of the Lord Krishna, ठीक, ये पॉइंट देख लीजिएगा। और अगर आप इस सेतु को ध्यान से देखेंगे बेटा तो यहां ऐसे मतलब फॉर एग्जांपल ये सेतु बना है दोस्तों, तो दो पिलर बेटा बने हैं, दो पिलर बने हैं। तो बेटा इस पिलर पर आपका मोरपंखी लगी है, मोरपंखी मतलब कृष्ण की मोरपंखी भी लगी हुई है, ठीक। तो बेटा क्या बोला गया, श्रीमद् भागवत गीता के छंद और कृष्ण जी का दोस्तों जो इमेज है उससे इंस्पायर होकर इसको डिजाइन किया गया है। तो एक पॉइंट ये भी याद रखिएगा, ठीक है, ध्यान देना, ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में दोस्तों बन सकते हैं, अच्छे से पढ़िएगा, पूरा याद कर लीजिएगा हर चीज, फिट में भी मीटर में भी दोस्तों हर चीज आपको याद रखनी है, ध्यान दीजिएगा। हाँ, आगे बढ़ते हैं।
अब दोस्तों हम बात करेंगे स्पोर्ट्स की गाइस, और स्पोर्ट्स में दोस्तों हम लोग क्या बात करने वाले हैं, हम लोग बात करने वाले हैं खेलो इंडिया विंटर गेम दोस्तों। तो खेलो इंडिया विंटर गेम गाइस खत्म हो चुका है, ठीक है। और ये आपको पता है ये फोर्थ एडिशन था दोस्तों, है ना, आपको शायद याद होगा। तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स खत्म हो चुका है, ये चौथा एडिशन था दोस्तों, और वन बाय द आर्मी, यानी कि इंडियन आर्मी ने खेलो इंडिया विंटर गेम जीत लिया है। मतलब सबसे ज्यादा मेडल आर्मी को मिले दोस्तों। इसमें पूरी इंफॉर्मेशन ध्यान से देखिए हम क्या बात कर रहे हैं। देखो भाई, देखो तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स की बात कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है। ये कहां पर हुआ? गुलमर्ग, गुलमर्ग में दोस्तों हुआ, ठीक। With the army emerging victorious, यानी आर्मी ने इसको जीत लिया दोस्तों। अच्छा आगे देखिए क्या बात है, खेलो इंडिया विंटर गेम्स चौथा एडिशन कहां पर हुआ? गुलमर्ग में हुआ। ऐसे पहले याद कर लीजिए, फिर क्या बोला गया देखिए दोस्तों, the Indian army team won the KIWG, मतलब वही winter games, winning 10 gold medal दोस्तों। इन्होंने 10 गोल्ड मेडल जीते हैं, 5 सिल्वर और 6 ब्रॉन्ज। नंबर 2 कर्नाटका, ऐसे देखो ना यहाँ पे देखो, सिंपल देखो यहाँ पे दोस्तों। तो भाई इसमें देखो नंबर 1 पर इंडियन आर्मी रही, number 2 Karnataka, number 3 Maharashtra, number 4 Himachal Pradesh, number 5 Uttarakhand दोस्तों। Indian army total medal 21, 10 gold medal, 5 silver और 6 bronze. Number 2 Karnataka total medal 11 दोस्तों, 9 गोल्ड मेडल, 2 सिल्वर और ब्रॉन्ज एक भी नहीं। और नंबर 3 महाराष्ट्र 22 मेडल दोस्तों, गोल्ड मेडल 7, सिल्वर 8 और ब्रॉन्ज 7। एटलीस्ट आपको टॉप 3 स्टेट का मेडल याद करना पड़ेगा। और टॉप 5 स्टेट कौन सा है तो मतलब आर्मी पहले पे है, कर्नाटका, महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश और फिर उत्तराखंड। तो यहाँ पे गाइस हम खेलो इंडिया विंटर गेम्स की बात कर रहे थे, ये कौन सा एडिशन था, कहां पर हुआ और टॉप 5 स्टेट या टीम कौन सी थी, उसकी बात हमने कर ली। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आपको दिखाते हैं कुछ स्टैटिक पॉइंट दोस्तों। तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स इसकी स्टार्टिंग हमारे देश में 2020 में हुई थी दोस्तों, ठीक। पहला एडिशन आपका लेह और गुलमर्ग बेटा हुआ था, ठीक है। और ये चौथा एडिशन गाइस कहां पर हुआ? गुलमर्ग में हुआ, जम्मू एंड कश्मीर में। तो गुलमर्ग में हुआ, इसे याद रखिएगा, ये स्टैटिक पॉइंट आपका है दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे अवार्ड एंड ऑनर की, जहां पे हमारे पास आपके लिए पहली information, Suresh Wadkar receive the Lata Mangeshkar award दोस्तों। ये इंफॉर्मेशन पिछले साल का है, मतलब पिछले साल अनाउंसमेंट दोस्तों हो गया था और इस साल इन्हें अवार्ड मिल गया है। सुरेश वाडेकर जानते हैं आप लोग, बहुत बढ़िया गाना गाते थे ये, इनके बहुत सारे गाने हैं। पहली बार मोहब्बत की, सुना आपने? अरे पहली बार मोहब्बत की है, वह मतलब बढ़िया गाते हैं यार। I am very poor singer दोस्तों। पूरी इंफॉर्मेशन यहां पे देखिए दोस्तों। तो veteran playback singer Suresh Wadkar की बेटा बात कर रहे हैं, तो इनको सम्मानित किया गया है विद द गण सम, गण सम्राज्ञी, इसका ये हिंदी में लिखा है दोस्तों, गण सम्राज्ञी लता मंगेशकर अवार्ड दोस्तों। हाँ, तो सुरेश वाडेकर की बात करें दोस्तों, इन्हें कौन सा अवार्ड मिला है? लता मंगेशकर पुरस्कार मिला है। ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट ये अवार्ड देती है दोस्तों।
ठीक है, तो एक पॉइंट आपके सामने गाइस है। आगे बढ़ते हैं। Maharashtra chief minister Eknath Shinde and deputy CM Devendra Fadnavis presented him with special, ठीक है, तो आपको मालूम है कौन ये अवार्ड दिए, इतना काफी है आपके लिए। हाँ देखिए, अब सुरेश वाडकर की बात करते हैं गाइस। हाँ, 21 में ही also become a recipient of Padmashri, the fourth highest civilian award in India. यानी 21 में गाइस इनको पद्मश्री अवार्ड मिल चुका है, हमारे देश का चौथा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान। तो एक पॉइंट आपके लिए ये हो जाएगा। ठीक है गाइस, आगे बढ़े तो यहाँ पे दोस्तों हमने आपको इन्फॉर्मेशन पूरी दे दी। अब यहाँ पर रिसेंट अवार्ड एंड विनर्स की बात कर रहे हैं, सो ये आपके रिवीजन पॉइंट के लिए। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, जैसे मैंने आपको पढ़ाया था कि फ्रांस गवर्नमेंट ने अपना knight of the Legion of Honour ये दिया है शशि थरूर को दोस्तों। ठीक, बत्तीसवां edition Ghanshyam Das Birla award guys, हाँ ये मैंने पढ़ाया था ना, पहली महिला ये है दोस्तों अदिति सेन दे, ये बड़ा अच्छा पॉइंट है गाइस एग्जाम के लिए। First Indian food brand to win an international taste award Prasuma, Prasuma दोस्तों, इसने international trade, international taste award जीता है। ठीक है, ये सब पॉइंट रिवाइज कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, बात करते हैं समिट एंड कॉन्फ्रेंस की दोस्तों। तो समिट एंड कॉन्फ्रेंस में हमारे पास आपके लिए पहली इंफॉर्मेशन क्या है दोस्तों, देखिए यहाँ पे, यहां हम क्या बात कर रहे हैं, यहां बात कर रहे हैं Mahabiz, Mahabiz 24 global business conclave held in the Dubai दोस्तों। हाँ, अब क्वेश्चन ये है कि यार ये महा लिखा हुआ है, महा मतलब महाराष्ट्र होता है हमेशा दोस्तों, तो महाराष्ट्र का ये है दोस्तों, इतना मालूम चल रहा है हमें ना, लिखा है global business conclave held in Dubai. इसका बेटा मतलब क्या हुआ, देखिए, देखिए ध्यान से, हम क्या बात कर रहे हैं, जो कॉन्फ्रेंस की बात कर रहे हैं, तो महाबिज 24 दोस्तों, ये इवेंट कहां पर हुआ, दुबई में हुआ। ऑर्गेनाइज बाय, मतलब इस इवेंट को किसने ऑर्गेनाइज किया, तो गल्फ महाराष्ट्र बिजनेस फोरम दोस्तों। इसका बेटा मतलब ये है, आपको पता है कि हमारे देश में, हमारी जीडीपी में सबसे बड़ा योगदान महाराष्ट्र का दोस्तों है। यानी गाइस महाराष्ट्र का बिजनेस ओवरसीज में बहुत सारा है, हम गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं यहाँ पर। और बेटा महाराष्ट्र गवर्नमेंट का मेन बिजनेस बेटा कहां पे है, गल्फ कंट्रीज से है दोस्तों। क्यों बेटा, अगर आप ध्यान से देखिए भारत की ज्योग्राफी, तो बेटा महाराष्ट्र जहां पड़ता है उसके बाद अरेबियन सी है आपका, और बेटा अरेबियन सी के बाद आपका सऊदी अरेबिया, ओमान, यूएई शुरू हो जाते हैं। तो महाराष्ट्र का ऑलरेडी इन कंट्री से पहले से बिजनेस है दोस्तों। तो इन कंट्री में गाइस महाराष्ट्र सरकार अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए इवेंट करती रहती है। हाँ, तो क्या लिखा है, गल्फ महाराष्ट्र बिजनेस फोरम ने इसे ऑर्गेनाइज किया। इसकी थीम भी है connect with the opportunities to progress, connect with opportunities to progress. और इंडिया को बेटा यहां पर किसने लीड किया, तो हमारे दोस्तों कौन, union minister for road transport and highway Gadkari ji यहां पर थे दोस्तों।
ठीक है, तो एक पॉइंट हमने आपको समझाते देख लो। तो महाबिज कॉन्फ्रेंस की बात करेंगे, इस दुबई में ये हुआ, organise by the Gulf Maharashtra business forum, और थीम इसकी है connect with opportunities to progress, India lead by the, ठीक है, देख लीजिएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं भाई लोग। अब दोस्तों डेज की बात करें, देखिए यहाँ पे तो वर्ल्ड एनजीओ डे 27 फेब को हमने मनाया, ठीक है, वर्ल्ड एनजीओ डे, देखिए दोस्तों पॉइंट, तो वर्ल्ड एनजीओ डे हमने 27 को मनाया। थीम क्या है इसकी? थीम है building a sustainable future, the role of the NGO in achieving the sustainable development goal. तो ब-, इतना पढ़ दो बस यार, इतना पढ़ दो, बिल्डिंग अ सस्टेनेबल फ्यूचर काम तो ना हो जाएगा। कल बड़े अच्छी एक बात है, अ, एक बच्चे ने मुझे फोन किया, उसने मुझसे पूछा कि सर जैसे आप डेज पढ़ाते हो लेकिन State Bank of India exam में डेज नहीं पूछा गया, तो क्या हमें डेज करना चाहिए नहीं करना चाहिए? देखिए दोस्तों, इस पर मेरा सिंपल सा रिप्लाई है, डेज नहीं आया वो अलग बात है, क्या डेज नहीं आएगा? मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करते हैं दोस्तों, अगर इसका कंपैरिजन हम अभी आरआरबी के एग्जाम से कर लें तो बेटा आरआरबी के एग्जाम में सारी मिनिस्ट्री क्वेश्चन पूछा गया, मिनिस्ट्री से, एसबीआई में नहीं पूछा गया। तो ऐसे आप नहीं कर सकते हो ना, अगर आपके सिलेबस में दिया हुआ है तो पढ़ना पड़ता है बेटा। अब वो लक की बात है कि एग्जाम में आया ना है। रिपोर्ट इंडिसेस दोस्तों Current Affairs का मेन स्तंभ होता है, बट क्या स्टेट में आया तो नहीं आया दोस्तों। इसका मतलब थोड़ा कि हम नहीं पढ़ेंगे। तो जब भी कोई चीज अगर चाहो तो उसे पूरे शिद्दत से चाहो, और मैं यहाँ पढ़ाई की बात कर रहा हूं दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, हाँ चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट। अब list of the important days guys, जैसे for example central excise day 24 February, world understanding and peace day 23 February, national science day, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है 28 फरवरी दोस्तों, वर्ल्ड थिंकिंग डे 22 फरवरी, और इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे 21 फरवरी। तो ये हम कब कब मनाते हैं उसका पॉइंट हमारे सामने दोस्तों है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग और बात करते हैं स्टेट लेवल इंफॉर्मेशन की। दोस्तों स्टेट लेवल इंफॉर्मेशन में हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन है देखिए यहां पर। तो Madhya Pradesh introduces bagless school initiative guys. तो बेटा एमपी में बच्चों के लिए बैगलेस पहल की शुरुआत हो रही है। और दोस्तों ये बैगलेस का मतलब क्या हुआ दोस्तों, मतलब केवल एक दिन की बात हो रही है। हाँ देखो क्या बात हो रही है। तो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया है a new initiative called bagless school दोस्तों, हाँ, that will be implemented once a week for student in class 1 to 12 दोस्तों, हाँ, यानी कक्षा 1 से लेके 12 तक के बच्चे हफ्ते में एक बार विदाउट बैग स्कूल जाएंगे दोस्तों। और ये इसकी शुरुआत कब होगी, 24-25 के सेशन में होगी, स्टार्टिंग में, देख लीजिएगा ये पॉइंट है अकेडमिक सेशन में। तो वीक में एक दिन क्या होगा, बैगलेस डे होगा, मतलब बैग लेके आपको नहीं जाना है।
है ना। एक पॉइंट दोस्तों हमारा ये हो गया। फिर क्या बोला गया देखिए, the government has issued a notice outlining the specific weight limit, यानी गाइस बच्चों के बैग कितने वेट का होगा ये भी, इसके लिए भी गाइडलाइंस आई दोस्तों। क्या ये बेटा देखिए, जो छोटे बच्चे हैं दोस्तों उनका वेट 2.2 केजी से ऊपर नहीं होना चाहिए, अप टू 2.2 केजी। और जो बड़े बच्चे हैं दोस्तों उनका वेट जो इस बैग का है वो 4.5 केजी से ऊपर नहीं होना चाहिए। ये गाइडलाइंस भी निकाल दी गई है, एमपी ने कर दिया दोस्तों, देख लेना यहाँ पे, हाँ गवर्नमेंट ने। तो एक पॉइंट ये भी हमारे सामने है, देख लेना इसे। हाँ आगे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन दोस्तों, जिस तरह से जीआई टैग होता है, जीआई टैग दोस्तों, जिस प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल जाता है इसका मतलब कि वो जो प्रोडक्ट है वो स्पेशल उस एरिया का दोस्तों। सो इस केरला गवर्नमेंट चाहती है कि हम अपना एक ब्रांड डेवलप करें, केरला ब्रांड दोस्तों, हमारा खुद का ब्रांड। मतलब गाइस फॉर एग्जांपल जैसे हमारे देश में बिजनेसमैन है, मैन्युफैक्चरर है, इन्वेंटर है, इन्वेस्टर है, अगर आप लोग को बिजनेस करना है और आप चाहते हैं कि आपके प्रोडक्ट पर केरला ब्रांड लिखा जाए तो आप हमारे वेबसाइट पर आइए और लॉग इन कीजिए और अप्लाई कीजिए। यानी कि कहने का मतलब केरला गवर्नमेंट चाहती है बेटा कि केरला में जो ब्रांड्स हैं उन्हें केरला ब्रांड से वो प्रमोट कर पाए नेशनल इंटरनेशनली दोस्तों, वही बात हो रही है। तो Kerala launch the Kerala brand logo and web portal दोस्तों, ये देखिए लोगो है दोस्तों ये, हाँ। तो केरल ने केरल ब्रांड लोगो लॉन्च किया दोस्तों और वेब पोर्टल लॉन्च किया। पूरी इंफॉर्मेशन देखिए तो क्या लिखा है, as part of its effort to tap the domestic and the global market with its wide range of product, Kerala has unveiled a logo and web portal for the brand. हाँ, इसका मतलब बेटा केरला सरकार की मुहर, अपना ब्रांड दोस्तों। अब क्या बेटा देखिए, अब क्या बोला गया, दो, the Kerala brand logo stand by the motto Nanma, ठीक है, a Malayalam expression that signify goodness the minister said. इसका बेटा मतलब केरल ब्रांड का लोगो जो है वो बेटा ननमा पर है था दोस्तों। ननमा मतलब ये जो लिखा हुआ है, ये जो सिंबल है वो ननमा का है दोस्तों। इसका बेटा मतलब क्या होता है, इसका मतलब अच्छा, इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है अच्छाई। तो केरला का जो ब्रांड लोगो है दोस्तों उस पर जो इमेज है वो ननमा की है दोस्तों। ये इसका मतलब मलयालम में क्या होता है, अच्छाई का प्रतीक है दोस्तों, ठीक है। और देखिए क्या बोला गया, the entrepreneur who wish to market their product under the Kerala brand can apply through the dedicated web portal. ये है तो Kerala brand in industry Indian Kerala GOVS लिखा है दोस्तों। इसका बेटा सिंपल सा मतलब है कि केरला सरकार चाहती है कि उनके स्टेट के जो प्रोडक्ट है वो केरला ब्रांड से जाने जाए। मतलब जैसे ना कैसे होता है, फॉर एग्जांपल जब भी हम कोई सामान खरीदते हैं हम उस पर आईएसआई की मोहर देखते हैं, वही सेम पॉइंट यहाँ पर है कि केरला गवर्नमेंट अपना लोगो लॉन्च करना चाह रही है अपने बिजनेसमैन के लिए। एक पॉइंट दोस्तों हमारा ये हो गया, ठीक है। आगे बढ़े भाई लोग दोस्तों, आगे बढ़ते हैं about Kerala. Capital Thiruvananthapuram, chief minister P Vijayan, governor Arif Mohammad Khan. Kerala में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? तो केरला में टोटल छह नेशनल पार्क हैं। इसे कैसे याद करें दोस्तों, तो मैंने आपको ऑलरेडी ट्रिक बताई हुई है। अगर किसी भी नेशनल पार्क में लग गया शोला, तो वो कहां पे? केरला में गई। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों देखो, मैथिकेतन शोला, आपको नाम नहीं पढ़ना है, बस शोला, अनामुडी शोला और पंपादम शोला। अगर कोई भी नेशनल पार्क है उसमें शोला लगा तो वो बेटा कहाँ आएगा? केरला में आएगा। तो तीन काम खत्म, तीन बेटा और बचे हैं। तो इसकी बैटरी क्या है दोस्तों, लिखा है ई आर दोस्तों, ई आर। हाँ, तो मेरे हिसाब से मुझे जहां तक पता है जो लोग बीटेक करते हैं या इंजीनियर बनते हैं वो अपने नाम के आगे ई आर लगाते हैं दोस्तों। इंजीनियर ये है ना, देखो तो बेटा लिखा है ई आर विकुलम, तो हम कैसे पढ़ेंगे? इंजीनियर रवि, ई आर रवि दोस्तों, है ना, रवि, ई आर रवि। तो इंजीनियर रवि दोस्तों क्या है? इंजीनियर रवि प्यार में, ये इसने प्यार कर लिया था और ये बेटा क्या हो गया, ये दोस्तों साइलेंट हो गया। इंजीनियर रवि प्यार में साइलेंट हो गया, साइलेंट हो गया दोस्तों। हाँ, ऐसा हो जाता है, कई लोग हो जाते हैं। तो इंजीनियर रवि प्यार में साइलेंट हो गया, तो इंजीनियर रवि से इराविकुलम, प्यार मतलब पेरियार, साइलेंट वैली, आपका काम हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे। तो इस तरीके से आप लोग याद कर सकते हैं केरला में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं। इंजीनियर रवि प्यार में साइलेंट हो गया, और जिसमें भी लगा शोला वो सब कहां पर होगा? केरला में होगा। आप देख लीजिए यहाँ पे दोस्तों। हाँ, आगे बढ़ते हैं कुछ। हाँ दोस्तों, don't miss the big leap in your preparation, यानी गाइस Unacademy ने ऑफर बढ़ा दिया है टिल फरवरी 29। आपको दोस्तों 25% का डिस्काउंट मिल रहा है, 25% का डिस्काउंट मिल रहा है दोस्तों Unacademy के सब्सक्रिप्शन पे एक साल के। देखिए अगर आपको मैथ पढ़नी है, रीजनिंग पढ़ना है, इंग्लिश पढ़ना है, जीए पढ़ना है दोस्तों, हाँ, और आपको फाउंडेशन बैच पढ़ना है या फॉर एग्जांपल दोस्तों रिपीटर पढ़ना है या जो बैच पढ़ना है, आपको एक साल के लिए Unacademy पे फीस पर दोस्तों इस समय 25% का डिस्काउंट मिल रहा है। कोड है आपका एवीपी दोस्तों। अच्छा, अब गाइज एक बात मैं और करूंगा जिसको जाना जा सकता है, एक बात मैं और करूंगा आपसे दोस्तों। देखिए 7 मार्च को दोस्तों या 8 मार्च को दोस्तों, अभी डेट कंफर्म नहीं है, मेरा एक जीए बैच आ रहा है दोस्तों, ठीक है। फीस का भी मैं बता दूंगा आपको। अब ये बैच हम क्यों लें सर, आप तो यूट्यूब पढ़ाते हैं, फ्री पढ़ाते हैं, ये बैच हमें क्यों लेना चाहिए? देखिए दोस्तों, पहली बात इस बैच में जो होगा, पहले मैं बता दूं, जो मेरा जीत मैगजीन दोस्तों है वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट उन सारे बच्चों को जो ये हमारा बैच लेंगे। इसका प्राइस पचास रुपए पर मैगजीन होता है दोस्तों, बट ये फ्री हो जाएगा आपके लिए, ठीक दोस्तों। मेरा एमसीक्यूज की एक बुक है मेरे पास, बैंकिंग अवेयरनेस की, टॉपिक वाइज, जो आपको कहीं नहीं मिलेगी टॉपिक वाइज दोस्तों। इसकी जो प्राइस है वो करीब चार सौ रुपए की है मेरे साइट पर, ये भी दोस्तों फ्री मिलेगी आपको इसमें, ठीक। ये हो गया, तो ये तो हो गया मोटिवेशन के लिए। अब देखिए दोस्तों, अगर इस बार स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का हम एग्जाम देखें दोस्तों, मतलब पूरे साल की बात करते हैं, अगर ईमानदारी से बात करते हैं गाइस, अब कोई कुछ बोले मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे इतना पता है दोस्तों कि आपने देखा होगा कि हमारे दो तीन क्लास में ही बहुत सारे क्वेश्चंस बने। तो जीए को डिकोड करने का थोड़ा तरीका मुझे पता है कैसे क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। तो ये कंप्लीट जीए की हम बात कर रहे हैं। इसमें गाइस क्या होगा, इसमें आपको हम क्या पढ़ाएंगे, इसमें आपको हम पढ़ाएंगे पूरा बैंकिंग, पूरा फाइनेंस और दोस्तों पूरा इकोनॉमी।
ठीक है, यानी इससे क्या होगा, आपके जितने बैंक एग्जाम है, जितने भी आरबीआई ग्रेड बी दोस्तों, या for example bank PO, bank clerk जो भी है दोस्तों। दूसरा, इसमें हम आपको पढ़ाएंगे इंश्योरेंस भी अलग से पढ़ाएंगे, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब जो आप लोग इंश्योरेंस का बैच परचेस करते हैं वो भी इसमें इंक्लूड रहेगा। यानी आपको दोस्तों इंश्योरेंस के लिए कहीं आना भी नहीं कहीं पर, यानी सारे इंश्योरेंस आप लोग पूछते हो ना सर बुक दे दो, ये दे दो, देखो। तीसरा दोस्तों, इसमें आपको हम पढ़ाएंगे स्टैटिक जीए दोस्तों, स्टैटिक मतलब जो अभी मैंने आपको यहाँ पे एक ट्रिक दिखाई नेशनल पार्क की गाइस, है ना, कैसे नेशनल पार्क कहाँ कहाँ पे है दोस्तों, है ना, सब ट्रिक, चाहे नेशनल पार्क हो चाहे इंटरनेशनल, सब कुछ आपको नोट्स मिलेगा इसमें। उसके बाद दोस्तों ये बेटा करते करते हम कहाँ पहुंच जाएंगे, ये करते करते हैं, अच्छा इस बैच का आपका एक साल के लिए मैंने किया हुआ वैलिड दोस्तों। इसका मतलब क्यों मैंने किया, बैंकिंग इंश्योरेंस स्टैटिक अगर हम मार्च में लॉन्च करेंगे गाइस तो अप्रैल मई जून जुलाई तक ये होगा कवर बेटा। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आपके मेंस के एग्जाम बहुत बेटा पास आ जाएंगे दोस्तों, ठीक। तो जो हम निकालते हैं क्रैश कोर्स अलग से, जिसके लिए आपको अलग से फीस देनी पड़ती है, वो भी इसमें इंक्लूड करेंगे। मतलब यानी कि चौथे नंबर पे जो हमारा Current Affairs का बैच आता है दोस्तों, और ये मैं प्राउडली बोल सकता हूं और ये मैं खुलेआम बोलता हूं, जिन बच्चों ने हमारा पेड कोर्स किया था उनके नंबर अच्छे आए हुए हैं। अच्छे आए क्यों? क्योंकि वहां पे हम कई सारा कंटेंट मिक्स करते हैं, आपको डेली बेसिस पे क्लास में आना होता है और वहां पे गाइस क्या होता है, हमको टारगेट देते हैं। अगर 100 क्वेश्चन है हम 85 कराएंगे आप, और फिर क्या बोलेंगे आपसे, 50 पढ़ कर आना, कल पूछेंगे। इससे बेटा क्या होता है कि आपको डेली टारगेट मिलता है। Current Affairs में मार्क्स हमारे क्यों नहीं आ पाते हैं, हम मेहनत करते हैं बट क्यों नहीं आ पाते हैं, क्योंकि दोस्तों पीडीएफ से पढ़ने मोटिवेशन नहीं मिलता है, और जो आपने क्लास में पढ़ा उसे रिवाइज कैसे करोगे आप। तो कहने का मतलब गाइस ये आपका कोर्स प्रॉपर होगा। ये हमने इस तरह डिजाइन किया दोस्तों, मतलब आपको सारी मैगजीन यहां मिल जा रही है, आपको सारे हमारे एमसीक्यूज की बुक मिल जा रहे हैं दोस्तों, ठीक। इसी में आपको हम क्या बोलेंगे, इसी में आपको हम यूनिकॉर्न पीडीएफ भी देंगे अपना यूनिकॉर्न पीडीएफ दोस्तों, ठीक। और इसके ये तो कंटेंट हो गया, इस हो गया। अगर फॉर एग्जांपल दोस्तों ऐसा देखो ना, अगर मान लो आप 6 मंथ के लिए हमारा जीत लेते मैगजीन, तभी वो 300 का पड़ता है दोस्तों। तो ये सब इसमें हम इंक्लूड करके पूरा कंप्लीट एक बैच आपके लिए बना रहे हैं दोस्तों, और इस बैच को मैं एक साल के लिए वैलिड कर रहा हूं, आप देख लो इसमें। और ये बैच 7 से 8 से लाइव हो जाएगा। I think कल से मैं आपको इसका दिखा दूंगा कैसे ये बैच हमारा बनने वाला है। चलेगा guys, thank you so much, अपना ख्याल रखिएगा। तो यहाँ दोस्तों हमने, हाँ, इस बैच का नाम आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं इस वीडियो के नीचे दोस्तों, या कल हमारी मॉर्निंग वाली क्लास में नाम क्या रखें इसका, एक जोरदार नाम दोस्तों आप सजेस्ट करिए, मैं रखूंगा इसमें। हाँ, thank you so much guys, अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.